जय हिंद future officers, welcome to MP exams wallah। So guys, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, ये आज हमारी geography की पहली क्लास है और geography of madhya pradesh के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो क्यों ना हम अलख पांडे सर के अंदाज में स्टार्ट करते हैं। तो हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? बढ़िया एकदम। तो बच्चों आज हम लोग मध्य प्रदेश की geography के बारे में पढ़ने वाले हैं। मध्य प्रदेश का भूगोल पूरा का पूरा जानेंगे। आज की क्लास में मैं आप लोगों को सारे के सारे जिले, सारे के सारे जिले और जिलों में अंदर क्या-क्या इंपॉर्टेंट है वो भी बताने वाला हूं। पूरा डिवीजन जो मध्य प्रदेश का है वो भी बताने वाला हूं। Not only that, तीन नए, तीन नए उपहार मामा जी ने अभी इलेक्शन के पहले दिए हैं और क्यों दिए ये तो आप लोग जानते हैं। तो उन तीन जिलों के बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। So guys, starting our series of MP geography, this is episode number 1 with Aman Kumar Namdev. We are starting this interesting episode, right? तो ये पूरा का पूरा एक एपिसोड रहेगा। मैं आने वाले समय में तकरीबन 5 और लेक्चर्स जो हैं इस पर देने वाला हूं, 5 और एपिसोड्स रहने वाले हैं। तो ये आप देख सकते हैं अपने आप में तकरीबन 10 से 12 घंटे की एक वेब सीरीज काइंड ऑफ होगी। और अगर आप इसको रेगुलर बेसिस पे देख लेंगे तो मुझे ऐसा लग रहा है कि प्रीलिम्स में, पीटी में काफी सारे क्वेश्चंस जो हैं आपके क्लियर हो जाएँगे। चलिए, सबसे पहले चूँकि हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं तो पहले मध्य प्रदेश का एक, एक हम मतलब एक मुआयना ले लेते हैं, देख लेते हैं कि मध्य प्रदेश में कहां-कहां से क्वेश्चंस आते हैं, कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जिनके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, राइट। तो यहां पर देखेंगे सबसे पहले I am going to introduce the geography, ठीक है, that too of the Madhya Pradesh. तो मध्य प्रदेश के भूगोल के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, फिर फिजियोग्राफिक डिवीजन्स मध्य प्रदेश की, उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, फिर हम क्लाइमेट, भाई ये जो मौसम है बदल रहा है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे, रेनफॉल, बारिश के मौसम के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। We are going to discuss about the मिट्टी। आप लोग सन ऑफ सॉइल हैं, मिट्टी से जुड़े लोग हैं, इसलिए हम मध्य प्रदेश की मिट्टी के बारे में भी डिस्कस करेंगे। Then सबसे आखिरी में रिवर्स ड्रेनेज सिस्टम्स, राइट, जो आप लोग देखते हैं ना, बरसात आती है और माहौल बन जाता है और सब में ड्रेनेज सिस्टम चौक हो जाता है, तो ये सब कुछ भी हम लोग डिस्कस करेंगे। भाई कौन सी नदी कहां से निकलती है, किधर जाती है, क्या गुल खिलाती है, ये सारे की सारी चीज हम लोग मध्य प्रदेश की डिस्कस करेंगे आने वाले सीरीज में। बट आज की क्लास में तो हम करने वाले हैं ही काफी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे डिस्कशन। फिर मेजर इरिगेशन और इलेक्ट्रिकल प्रोजेक्ट्स ऑफ मध्य प्रदेश, इनके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। फॉरेस्ट, जंगल के बारे में, तो जल, जंगल और क्या जमीन, ये इंपॉर्टेंट है, तो हम लोग जंगलों के बारे में भी डिस्कस करेंगे। उसके अलावा हम लोग बायोडायवर्सिटी मध्य प्रदेश की कैसी है, जहां पर आप लोग, हम लोग रहते हैं, इसके बारे में भी डिस्कशन करने वाले हैं। देखिए लेक्चर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आप लोगों से यही कहूंगा, एक दरख्वास्त करूंगा कि गाइस लाइफ में है ना मोटिवेशन बहुत जरूरी है। एग्जाम बहुत करीब है, और आप लोगों के लिए हम लोग ये सीरीज लेकर आ रहे हैं। इस सीरीज में जितना हो सकता है बेहतर से बेहतर हम याद करवाने की कोशिश करेंगे। This series is all about कि आपने एक बार देख ली, दो बार देख ली, तीन बार देख ली, बात खत्म हो गई, उसके बाद सिर्फ पेपर में देने आना है और सारे के सारे क्वेश्चंस यहां पर कवर हो जाएंगे। तो याद रखिएगा, बेहतर से बेहतर की तलाश करो, मिल जाए नदी तो समंदर की तलाश करो। बेहतर से बेहतर की तलाश करो, मिल जाए नदी तो समंदर की तलाश करो। टूट जाता है शीशा, टूट जाता है शीशा पत्थर की चोट से, टूट जाता है शीशा पत्थर की चोट से, टूट जाए पत्थर ऐसा शीशा तलाश करो। तो आप लोग वो शीशा हैं, आप लोग वो मिरर हैं जो पत्थर को भी तोड़ने वाले हैं, क्योंकि आप लोग आज अमन सर की geography की जबरदस्त क्लास देखने वाले हैं। दो घंटे की क्लास होने वाली है, ध्यान से सुनिएगा, फोकस के साथ सुनिएगा। जिस तरह से तुम अपने मनपसंद की मूवियां देखते हो ना मस्ती में, वैसे ही हमारे लेक्चर को भी ध्यान से देखना होगा, राइट। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। पहले हम सिलेबस के बारे में तो मैंने ऑलमोस्ट बता ही दिया है, मध्य प्रदेश के रीजियंस क्या है, फिर यहां पर सॉइल के बारे में बात हो रही है, प्रॉब्लम्स क्या है सॉइल इरोजन, तो ये आप लोग देख लीजिएगा, problem of soil and methods and all, soil को कैसे कंजर्व करना चाहिए ये भी लिखा हुआ है। भारत में और मध्य प्रदेश में कौन-कौन से मिनरल्स पाए जाते हैं, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि मैंगनीज की खदानें कहां पर हैं, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि भैया ये इंडस्ट्री कहां पर है, वो इंडस्ट्री कहां पर है, किस क्षेत्र में बायोडाइवर्सिटी देखने को मिलती है, अच्छा ये नेशनल पार्क कहां पर है, वो वाला national park reserve, biosphere reserve कहां पर है। तो इन सब पे क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो बात ये है ना गाइस कि हम लोगों को इन सब चीजों पे ध्यान देना है। अब आपके समक्ष देखने को मिल रहा है हमारा प्यारा मध्य प्रदेश, राइट। यहां पर आप देखेंगे कितने जिले हैं। सारे बच्चे पहले जानते थे बावन जिले, लेकिन हाल ही में मामा ने कहा कि तीन और जिले ऐड कर देते, इलेक्शन बहुत करीब है। तो याद रखिएगा गाइस कि मध्य प्रदेश में तकरीबन पचपन जिले हैं। कितने जिले हैं गाइस? 55 districts are there in Madhya Pradesh. याद रखना है पचपन जिले हैं। कितने गाइस? पचपन। अब यहां पर आप देखेंगे एक एक जिले के बारे में डिस्कशन करने वाला हूं, सब कुछ याद करवाऊंगा, लेकिन मैं ये सोच रहा हूं कि पहले आप लोगों को जो तीन जिले अभी हाल ही में बने हैं उनके बारे में बता देता हूं। तो यहां पर आप सबसे पहले चलो, आप जो आपको सबसे ज्यादा सताता है क्या है? सतना। सताता है कि नहीं सताता है? मुझे तो बहुत सताता है, क्योंकि पिछली बार इसके चक्कर में एक गलती हो गई थी। अब सतना से अलग होके एक जिला नया बना हुआ है, राइट, तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। पहले आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं तो बताऊंगा, लेकिन पहले आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि सतना से अलग होके कौन सा जिला नया बना है। फिर ऐसे ही अगर आप देखें सिंगरौली से अलग होके भी, राइट, एक जिला बना है, सिंगरौली से अलग हुआ है पक्का।
मैं गलत तो नहीं बोल रहा? चलो अच्छा ये बताओ कि किससे अलग हुआ है, राइट। तो किससे अलग होके कौन सा जिला बना है ये भी आप लोग बताइए। फिर तीसरा, छिंदवाड़ा से अलग होके भी एक जिला बना हुआ है। तो यहां पर आप देखेंगे पचपन जिले तो हैं ही, निवाड़ी अभी हाल ही में रिसेंटली बना था, राइट। तो यहां पर अगर आप देखें तो पचपन जिले ऑलमोस्ट टोटल हो चुके हैं। यहां पर तीन नए डिवीजन को ऐड करा गया है, जिनमें से अगर आप देखते हैं सबसे पहले जो जिला है रीवा में, रीवा से अलग होके एक जिला बना है, वो है कौन सा जी? मऊगंज, राइट। तो मैंने ये सिंगरौली बोला था ना, मैंने आप लोगों को कंफ्यूज करने के लिए बोला था, याद रखिएगा रीवा से अलग होके बना है, रीवा से अलग होके जो बना है वो है मऊगंज, राइट। क्योंकि रीवा के बगल में सिंगरौली है, सीधी भी है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। रीवा से अलग होके क्या बना है गाइस? मऊगंज, सबसे पहले ये आपको याद रखना है। तो जो मऊगंज है गाइस वो बना हुआ है तिरेपनवां जिला ऑफ मध्य प्रदेश। किससे अलग होके बना है? रीवा से। तो यहां पर अगर आप देखते हैं ये मैप देखने को मिल रहा है और इसके कॉर्नर पर यहां पर अगर आप देखते हैं तो ये मऊगंज देखने को मिल रहा है, मऊगंज, राइट। और ये जो मऊगंज नया जिला बना है ना गाइस, ये बॉर्डर किससे शेयर करता है? तो ये शेयर करता है हमारे बगल में पड़ोसी, अपने आप में एक नया देश भी कह सकते हो, पर <laughs> अपना प्यारा उत्तर प्रदेश, राइट। तो उत्तर प्रदेश जो है यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा, बिल्कुल करीब है, बिल्कुल बॉर्डर टच करता है, ऐसे करके हाथ मिलाते हैं दोनों। तो यहां पर आप देखेंगे मऊगंज हो गया, मऊगंज टच कर रहा है किससे? उत्तर प्रदेश से। ये आपको याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर क्वेश्चन बन सकता है, क्लियर है। तो तिरपनवा जिला आप लोगों को याद हो गया। अब हम लोग चलते हैं चौवनवें जिले पे, फिफ्टी फोर्थ जिला ऑफ मध्य प्रदेश, राइट। तो यहां पर आप देखेंगे पांडुरंग, पांडुना, ठीक है, पांडुना करके एक नया पांडुना एंड सौसर करके एक फिफ्टी फोरवा जिला बना है। तो ये अपन को याद रखना है पांडुना। अब पांडुना जो है किससे अलग होके बना है? तो ये आप देखेंगे छिंदवाड़ा से अलग होके, और छिंदवाड़ा से चूंकि अलग हुआ है, मध्य प्रदेश का अगर आप मैप देखते हैं तो छिंदवाड़ा का है नीचे है ना यहाँ पर, तो नीचे ये जो आपको पॉइंट देखने को मिल रहा है ये है छिंदवाड़ा, और छिंदवाड़ा से अलग होके पांडुना बना है। अब यहां पर आप देखेंगे ये जो पांडुना है, राइट, ये नीचे किससे बॉर्डर टच कर रहा है? तो आप लोग जानते हैं सबसे नीचे मध्य प्रदेश के नीचे, सबसे नीचे क्या देखने को मिल रहा है? महाराष्ट्र। क्या देखने को मिल रहा है? महाराष्ट्र, राइट। तो याद रखना है गाइस, महाराष्ट्र आपको देखने को मिल रहा है। तो पांडुना से अलग होके, मतलब पांडुना जो है छिंदवाड़ा से अलग होके बन रहा है और टच किससे कर रहा है? महाराष्ट्र से। ये आपको याद रखना है गाइस। फिर आप आगे देखेंगे जो एक और 55 जिला है वो हम देख लेते हैं, मैहर। अब मैहर किससे अलग हुआ है? तो मैहर जो है ये सतना से अलग होके बना है। किससे? सतना, राइट।
समझ रहे हो ना? तो सतना से अलग होके मैहर बना हुआ है। इस तरह से यहाँ पे थोड़ा गड़बड़ लिखा हुआ है, नंबर गलत है, बस याद रखना कि भैया पचपन जिले हो गए हैं, कौन कौन से जिले अलग होके किस किस मतलब क्षेत्र में है, ये आपको याद रखना है। अब क्या ये जो मैहर वाला है ये किसी स्टेट से बॉर्डर टच करता है? नहीं करता। करता है क्या? नहीं करता भाई, नहीं करता, याद करो, नहीं करता है। क्लियर है? तो ये बिल्कुल बॉर्डर टच नहीं करता है, ये आपको याद रखना है गाइस। चलिए अब हम लोग मध्य प्रदेश में एंटर करते हैं और इस तरह से अपन देखें कि मध्य प्रदेश की ये पूरी की पूरी geography और तकरीबन यहां पर आपको दस डिवीजन्स देखने को मिलते हैं। कितने डिवीजन गाइस? दस डिवीजन्स यहां पर आपको देखने को मिलते हैं। अब डिवीजन का मतलब क्या होता है बताओ भाई, क्या होता है भाई डिवीजन का मतलब? तुम लोग ही बताओ, मेरे को तो नहीं मालूम, तुम लोगों को मालूम होगा। <laughs> तुम लोग एमपी में रह रहे हो, मैं तो नोएडा में बैठा हुआ हूँ, हालांकि मैं हूं एमपी का, but the point what I am explaining is that कि एक डिवीजन में कई सारे जिले होते हैं, तो एडमिनिस्ट्रेटिव इजीनेस के लिए अलग-अलग डिवीजन्स बनाए जाते हैं। अब एक एक डिवीजन को पकड़ते हैं और हम लोग याद करने की कोशिश करते हैं, राइट। अगर आप देखते हैं दस डिवीजन, तो यहां पर कई सारे डिवीजन्स हैं और कई सारे डिवीजन्स में से अगर आप देखें सबसे ऊपर, तो सबसे ऊपर आपको देखने को मिलेगा क्या गाइस? चंबल। क्या देखने को मिलेगा गाइस? चंबल। तो ये आपको याद रखना है, चंबल। सबसे ऊपर क्या है गाइस? चंबल। ये देखने को मिल रहा है। चंबल के बीहड़ हो गए, यहाँ पे आपको दो तीन जिले और देखने को मिल जाते हैं और तुम्हें मालूम है ना कट्टा निकल जाता है वहां पे, तो ये वही चंबल का पानी है। चंबल नदी भी यहीं से निकलती है और चंबल देखने को मिल रहा है सबसे पहले, याद रखिएगा आप। अब आगे बढ़े, अब हम लोग चंबल से थोड़ा सा नीचे आते हैं, गला, राइट। गला जो क्षेत्र है यहां पर आप देखेंगे तो गले में ग्वालियर है, तो ग्वालियर डिवीजन आपको नीचे देखने को मिल रहा है। फिर थोड़ा सा नीचे जाओ तो समझ रहे हो ना, Bhopal, capital of Madhya Pradesh, right. तो भोपाल डिवीजन उसके नीचे देखने को मिल गई, राइट। तो स्टार्टिंग हम चंबल से कर रहे हैं, फिर ग्वालियर डिवीजन हो गया, फिर भोपाल डिवीजन, और भोपाल के नीचे अगर अपन जाते हैं तो नर्मदा जो है ना सबसे नीचे है। ये आपने देख लिया, सीधे सीधे बिल्कुल लाइन खींच दोगे ना तुम ऐसे करके, तो सीधे चार डिवीजन आपको देखने को मिलेंगे। सबसे ऊपर सी that is Chambal, उसके बाद ग्वालियर, फिर उसके बाद भोपाल और फिर उसके बाद आपको नर्मदापुरम, राइट। तो ये आपको चार याद रखना है। अब हम लोग ईस्ट और west, India is the best तो बोलते ही हैं, अभी हम लोग मध्य प्रदेश की बात कर लेते हैं। अगर हम लोग राइट इस तरफ राइट तरफ चलते हैं, राइट, अब राइट तुम्हारा कौन सा होगा तुम देख लेना, ठीक है। तो राइट की तरफ चलते हैं तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा रीवा। क्या गाइस? रीवा देखने को मिलेगा। रीवा के नीचे डोलता हुआ है शहडोल। तो रीवा है सबसे पहले, रीवा में सफेद टाइगर मिलते हैं। कौन से टाइगर्स पाए जाते हैं? सफेद टाइगर्स पाए जाते हैं, जिनमें से एक टाइगर यहां पे आपके सामने खड़ा हुआ है। तो याद रखिएगा Rewa is famous for white tigers. फिर रीवा के नीचे आपको डोलता हुआ शहडोल देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? शहडोल देखने को मिलेगा। फिर शहडोल के नीचे जाओगे ना तो बहुत बड़ा डिवीजन है, सबसे बड़ा डिवीजन अगर आप देखें तो वो है जबलपुर डिवीजन। कौन सा गाइस? जबलपुर डिवीजन। तो जबलपुर डिवीजन आपको देखने को मिलता है शहडोल के नीचे। अब बचा क्या, तो एक सागर बचा, सागर अकेला बचा तो सागर को भी पकड़ लो, तो सागर आपको देखने को मिल गया। इस तरह से आप देखेंगे हमने डिवीजन देखे। फिर आखिरी में जो वेस्टर्न साइड है यहां पर इंदौर और उज्जैन लोकेटेड है। क्लियर हो गए, ये हम लोगों ने डिवीजन्स देखे। अब देखो डिवीजन्स तो हम लोग जानते हैं कि 10 डिवीजन्स हैं, इसके अलावा हर डिवीजन में कोई ना कोई जिला भी मौजूद है, डिस्ट्रिक्ट मौजूद है। जैसे अगर हम चंबल की बात करें तो चंबल में तीन अलग अलग डिवीजन्स के अलावा, मतलब तीन अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स मौजूद हैं। कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट्स मौजूद है बताएंगे आप लोग? नहीं बता रहे, बताओ ना यार प्लीज, बताओ बताओ, सबको मालूम है, I know very well, right. तो यहां पर आप देखेंगे कि सबसे ऊपर अगर आप देखते हैं तो ये जो क्षेत्र है, ये वाला पॉइंट है, राइट, ये हो गया श्योपुर, राइट। श्योपुर के बाद आपको देखने को मिलेगा मुरैना। क्या देखने को मिलेगा? मुरैना, राइट। और सबसे आखिरी में यहां पर आपको देखने को मिलेगा मुरैना के अलावा वो हो गया क्या है जी, भिंड, राइट, भिंड हो गया, राइट। तो यहां पर आप देखेंगे तीन अलग अलग जिले हैं, सबसे ऊपर श्योपुर है, फिर मुरैना है और फिर भिंड है। ये मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि इसमें कुछ कंफ्यूजन होना ही नहीं चाहिए, ये बिल्कुल सबको याद रहता है क्योंकि ये सबसे ऊपर है, सहरे पर है, सबसे ऊपर है, ये आपको देखने को मिलेगा, राइट। तो पहला हो गया मुरैना, दूसरा हो गया भिंड और तीसरा हो गया क्या, श्योपुर। याद रहेगा कि नहीं रहेगा? रहेगा ना पक्का, भूलोगे तो नहीं, पक्का भूलना मत, हाँ बादाम खाया करो, अखरोट खाया करो, <laughs> भूलना नहीं है, राइट। तो याद रखना है ये तीन जिले जो है आपको देखने को मिल रहे हैं, श्योपुर, मुरैना और भिंड, राइट। अब ये आपको याद रखना है। तो ये तीन जिले हो गए चंबल डिवीजन में। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ के बात करते हैं ग्वालियर डिवीजन में कौन कौन से जिले हैं, कौन कौन से गाइस। तो ग्वालियर की अगर हम बात करें तो ग्वालियर में भी तकरीबन पांच जिले हैं। कितने जिले हैं गाइस? पांच जिले हैं। मेरा एक दोस्त था, उससे डायरेक्ट, चूंकि वो ग्वालियर से था, उससे पूछ लिया इंटरव्यू में, अच्छा बताओ जरा फटाफट कि ग्वालियर में कौन कौन से जिले आते हैं। तो मतलब हड़बड़ी में हुआ मालूम है क्या उसके साथ, बताने की कोशिश तो कर रहा था लेकिन एक भूल गया बेचारा, समझ रहे हो अब, मतलब तुम्हें एकदम से याद नहीं आया तो नहीं आया, कोई बात थोड़ी ना है, राइट। पापा का नाम, मम्मी का नाम थोड़ी ना पूछ रहे हैं कि याद रहेगा, <laughs> ठीक है, या उनका या एजी और ओजी का नाम पूछ रहे हैं, वैसा तो पूछा नहीं गया। यहाँ पर उन्होंने जिले पूछे तो जिला का, राइट, ये हमें मालूम होना चाहिए कि भाई जिले कौन कौन से आते हैं ग्वालियर में। अब देखो कई बच्चों को याद होगा नो डाउट, राइट, लेकिन कुछ हमारे जैसे लोग हैं तो याद करने के लिए मैंने मतलब एक ट्रिक सी बनाई है। यहां पर आप देखेंगे कि शिव जो है ना, शिव जी को जानते हो ना, शिव जी ने ग्वाले का दांत, ग्वाले करके एक मतलब ग्वाल वाल होते हैं ना, ग्वाले का दांत अशोक को देकर क्या कर दिया गाइस, गुनाह कर दिया, राइट। शिव जी ने ग्वाले का दांत अशोक को देकर क्या कर दिया गाइस, गुनाह कर दिया। अगर आपके दिमाग में ये फैक्ट क्लियर है और आप इमेजिन करो कि शिव जी हैं वो सामने दिख रहे हैं, उनकी आरती हो रही है और उन्होंने क्या करा, ग्वाले का दांत किसको दे दिया गाइस, अशोक को दे दिया, और दे के क्या कर दिया, गुनाह कर दिया, क्योंकि तुम्हें चाहिए था। तो याद रखना है, अब शिव से याद रहेगा आपको, शिव से जो जिला आता है वो है शिवपुरी।
क्या है गाइस? शिवपुरी भाई, शिवपुरी, शिवपुरी, राइट, ये हो गया शिवपुरी जिला। फिर ग्वालियर से याद रहेगा आपको Gwalior, G W A L I O R, right, Gwalior. फिर दांत, तो दांत से क्या याद रहेगा? दतिया भाई, दतिया। क्या याद रहेगा? दतिया, दतिया, राइट। तो ये आपको याद रखना है, दतिया हो गया। अशोक को देकर, तो अशोक से याद रखना है आपको अशोक नगर, अशोक नगर, अशोक नगर, ये आपको याद रखना है, अशोक नगर। अशोक को देके क्या कर दिया गाइस? गुना कर दिया, तो गुना से क्या याद रहेगा आपको? गुना, राइट। तो ये सबसे नीचे हो गया गुना। तो यहां पर आप देख रहे हैं पांच के पांच जिले हैं, सारे के सारे ग्वालियर के हैं और हमने सारे के सारे रट लिए, सारे के सारे पढ़ लिए और याद भी हो गए। मतलब कोई ऐसा है जिसको याद नहीं हुआ है? याद हो गया होगा। क्यों भाई, याद हुआ कि नहीं हुआ? हाँ जी, हुआ नहीं हुआ? जो कैमरे को, वीडियो को देख रहा है मैं उससे पूछ रहा हूं, <laughs> याद हुआ तो याद हो ही गया होगा। अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट जिले के ओर। तो यहां पर आप देखेंगे भोपाल, राइट, भोपाल। अब भोपाल में अगर आप देखें ना तो भोपाल के पांच जिले हैं, राइट। यहां पर अगर आप देखते हैं तो यहां पर पांच जिले हैं। पांच में से एक हो गया राजगढ़, दूसरा हो गया विदिशा, तीसरा हो गया भोपाल, चौथा सीहोर और रायसेन, राइट। यहां पर अगर आप देखें ना तो ये मैंने एक मतलब बहुत अच्छी ट्रिक है, अगर आप याद करना चाहें तो इससे भी कर सकते हैं कि राजा जो है ना भोपू से राय देते हैं विधि के लिए। राजा जो है भोपू से राय देते हैं किसके लिए जी? राय देते हैं काय के लिए जी? विधि के लिए, कि भैया ऐसी विधि से आप लोग पढ़ाई करो, राइट। तो राजा से, राज से आप याद रख सकते हैं, राज से राजगढ़, भोपू से भोपाल, राय से रायसेन, देते हैं काय के लिए जी? विधि के लिए, तो विधि से विदिशा, याद रखिए। तो राजगढ़ हो गया, राजा से राजगढ़, भोपाल से भोपू से भोपाल हो गया, फिर से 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 क्या हो गया? सीहोर, फिर राय से क्या हो गया? रायसेन, रायसेन भाई रायसेन आ जाओ भाई, रायसेन की टिकट कटवा लो, तो रायसेन हो गया। फिर विधि के लिए, तो विधि से आपको याद रखना है गाइस विदिशा। क्या है गाइस? विदिशा। तो इस तरह से आप लोगों ने क्या देखा जी, यहां पर जो भोपाल है, भोपाल से जुड़े हुए काफी सारे जिले हैं, उनके बारे में हम लोगों ने डिस्कशन करा, जिसमें कोई डाउट तो मुझे नहीं लग रहा कि आप लोगों को होगा। है क्या डाउट? नहीं है। याद हो गया ना आप लोगों को? देखो geography जब हम पढ़ रहे हैं ना मध्य प्रदेश की, तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, आपको बेसिक पता होना चाहिए, कौन से क्षेत्र में कौन सा जिला मौजूद है ये आपको पता होना चाहिए। अगर आपको ये पता नहीं है तो ये बहुत बड़ी समस्या है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग नेक्स्ट जिले की तरफ चलते हैं। तो यहां पर अपन देखते हैं जिले में सबसे पहले नर्मदापुरम के बारे में, नेक्स्ट डिवीजन। अब जो नर्मदापुरम है ना, इसको पहले होशंगाबाद कहा जाता था, होशंगाबाद बाद, राइट, क्या कहा जाता था गाइस? होशंगाबाद, राइट। अब होश में हरदम रहो बेटू, <laughs> अगर इतना भी याद कर लिया तो भी याद आएगा। तो होश में भाई हरदम रहो, तो होश में हरदम रहो बेटू, क्या बोला मैंने आपसे? होश में हरदम रहो बेटू, तो होश से होशंगाबाद, हरदम से हरदा हो गया और बेटू से बैतूल हो गया। लिख लो यार नोट्स में, होश में हरदम रहो बेटू, तो होश से होशंगाबाद, हरदम से हरदा हो गया और बेटू से बैतूल हो गया। याद हो गया आपको, इसमें है क्या, मतलब छोटी सी चीज है, याद हो गया आपको, है ना। तो होश में हरदम रहो बेटू से आप कर सकते हैं होशंगाबाद, हरदा और बेटू, राइट, बैतूल, ये आपको याद हो गया। फिर हम आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग बात करें रीवा। रीवा, अब रीवा के भी कई सारे जिले हैं। यहां पर अगर आप देखें तो पांच जिले हो गए हैं, राइट। तो यहां पर अगर अपन देखें तो रीवा से अलग होके एक नया जिला बना है, उसका नाम है मऊगंज। क्या है guys? Mauganj, Mauganj, M A U G A N J, ये आपको याद रखना है, मऊगंज, राइट। तो रीवा याद रखना है, रीवा सीधी सिंह को सताती है, ऐसे करके ट्रिक बना सकते हो, या फिर रीवा मऊआ लेके <laughs> रीवा करके एक लड़के का नाम है, जो भी आपको सोचना है लड़की का नाम रख दो। तो रीवा जो है ना वो सीधी सिंह को क्या करती है गाइस, सताती है, राइट। क्यों? मऊआ लेके, तो मऊआ नशा पट्टी होता है, राइट, उस टाइप का, क्लियर। तो यहां पर आप देखेंगे रीवा से रीवा हो गया, मऊआ लेके तो मऊआ से क्या हो गया, मऊगंज। सीधी से लेकर सीधी सिंह को सताती है ना, तो सीधी से सीधी हो गया, और सिंह से क्या हो गया, सिंगरौली, और आखिरी में अगर आप देखेंगे तो सताती से सतना हो गया, राइट। यहां पर आप देखेंगे कि रीवा मऊआ लेके तो मऊआ हो गया, यहां पर मऊआ, सीधी से सीधी हो गया, सिंह से सिंगरौली हो गया, और सताती से सतना हो गया। इस तरह से आपको याद रखना पड़ेगा। Is this very much clear guys? बताइए, इसमें कोई डाउट हो तो बताइए, इसमें कोई भी डाउट हो तो बताइए। I don't think कि किसी भी बच्चे को यहां पर किसी भी प्रकार का डाउट होगा, नहीं है डाउट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट डिवीजन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट जो डिवीजन है वो है डोलता हुआ शहडोल। क्या है गाइस? शहडोल। तो रीवा से थोड़ा सा नीचे आओ, शहडोल। अब शहडोल की खास बात मालूम है क्या है? नहीं मालूम, मैं बताऊं क्या? तो यहां पर आप देखिए कि यहां पर जो शहडोल है ना, इसमें बस कुछ मत करो, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका करके लगा सकते हो, राइट। या तो ऐसे लगा दो, या फिर उमर संग नुपुर की शादी हो गई, ऐसे करके भी याद कर सकते हो। तो उमर भाई है हमारे एक बहुत परिचित वाले हैं, बहुत अच्छे दोस्त हैं, उनकी शादी हो गई तो उमर संग नुपुर तुम लिख दोगे ना। तो ऐसे ही आप देखिए तो उमर से उमरिया, क्या हो गया? उमरिया, उमरिया, भाई उमरिया बोला है, तुम कुछ और मत समझ बैठना, उमरिया, राइट। उमर संग, तो संग से क्या हो गया? संग शहडोल, तो सह, सह डोल, राइट। या फिर उमर जो है ना नुपुर के साथ क्या करता है? डोलता है, ऐसे करके याद कर लो, राइट। तो उमर जो है नुपुर के साथ डोलता है, तो उमरिया, शहडोल और नुपुर से अनूपपुर, अनूपपुर। तुम कहोगे सर आप अनूप में अनूप निकाल लेते, उमर अनूप के साथ डोलता है, भाई उसे मजा नहीं आ रहा है, वो नुपुर के साथ डोल रहा है, तुम्हें जिसके साथ डोलना है तुम उसके साथ डोलो, लेकिन याद करो <laughs> एग्जाम में भूल मत जाना, राइट। ये लोकेशंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कई बच्चों को लग रहा होगा सर ये तो बहुत ईजी सी चीज है, हमें तो सब आता है। भाई तुम्हें आता है, तुम आइंस्टाइन की बुद्धि हो, लेकिन हम नहीं है ना मेरे भाई, राइट। तो हमें याद करना पड़ता है। अभी पचपन के पचपन जिले एकदम से एक सांस में पूछ लूंगा ना, काफी सारे लोग आउट हो जाएंगे, विकेट डायरेक्ट गिर जाएगा जैसे पाकिस्तान का गिरता है। क्लियर है? तो याद रखिएगा शहडोल से भी जुड़े हुए मतलब कुछ जिले हैं। यहां पर अगर आप देखते हैं तो उमरिया, देन आप देखेंगे शहडोल और सबसे नीचे आप देखेंगे अनूपपुर। ये तीन जिले आपको मध्य प्रदेश में देखने को मिलते हैं। क्लियर है? आगे बढ़े, अब हम लोग नेक्स्ट डिवीजन की तरफ चलते हैं। तो अपनी गाड़ी मोड़ लेते हैं जबलपुर की तरफ guys, Jabalpur, right. So Jabalpur district के बारे में भी मैंने आपको पढ़ाया है, जरूर देखिए डिस्ट्रिक्ट वाइज सीरीज को, बहुत ही जबरदस्त सीरीज आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। आने वाले समय में बहुत कुछ हम लोग पाइपलाइन में लेके रखे हुए हैं जिस पे हम लोग काम कर रहे हैं, like maximum number of questions पे हम लोग बात करने वाले हैं, राइट। तो वो भी हम लोग देखेंगे। यहां पर अगर अपन बात करें जबलपुर की, तो जबलपुर जो है ना, जबलपुर, जबलपुर की बात हो रही है यहाँ पर, राइट, याद रखना। अब इसमें सबसे ज्यादा जिले हैं, बहुत ज्यादा जिले हैं और बहुत बड़ा भी जिला है, राइट। मतलब जबलपुर अपने आप में भी जिला है और यहाँ पर इस डिवीजन में काफी सारे जिले हैं, काफी सारे जिले हैं। अब जिले कौन कौन से हैं गाइस, तो यहाँ पर अगर आप देखें ना तो सबसे ऊपर आप देखेंगे जबलपुर में नरसिंहपुर, राइट, ये देखने को मिल रहा है नरसिंहपुर। फिर आप देखेंगे यहाँ पर जबलपुर तो हो ही गया, फिर कटनी हो गया, कटनी, राइट। फिर आप देखेंगे डिंडोरी, भाई डिंडोरी, डिंडोरी, डिंडोरी भी हो गया, मंडला, राइट, ये भी आपको देखने को मिल गया मंडला, राइट। फिर आप देखेंगे छिंदवाड़ा। अब छिंदवाड़ा है तो छिंदवाड़ा से अलग होके एक नया जिला बना है, और कौन सा जिला बना है प्लीज कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। तो छिंदवाड़ा से अलग होके एक नया जिला बना है, तो याद रखिएगा वो कौन सा जिला है जी, पांडुरा, पांडुना, राइट, ये आपको याद रखना है, पांडुना, पांडुना। और फिर आप आगे देखेंगे बालाघाट भी देखने को मिल रहा है। क्लियर हो गया। तो यहां पर हम लोगों ने क्या देखे, जबलपुर से जुड़े हुए या जबलपुर के अंदर में कई सारे डिवीजन्स हैं, सॉरी कई सारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं, राइट। <coughs> अब हम बात करें याद करने की, याद कैसे करना है, तो याद करने का बहुत ही आसान तरीका है, बहुत इजी तरीका है। कैसे, आप लोग बस पिक्चराइज करो। अभी मैं आप लोगों से बोल रहा हूं कि आप लोग हैं डायरेक्टर, आप लोग अपनी फिल्म के डायरेक्टर हैं और आपकी फिल्म क्या है, Jabalpur, right. Title of the movie is that Jabalpur the great, right. Title of movie is that Jabalpur the great. अब देखिए जबलपुर को कैसे याद करेंगे, होता मालूम है क्या है, एक मेरा दोस्त है, राइट, बहुत ही हुड़दंग मचा के रखता है। अब हुड़दंग मचाएगा तो उसकी नी कट जाएगी ना, तो ऐसे ही याद रख लो कि जब भी कटे नी, जब भी कटे नी, नी मतलब ये घुटना, देखो मैं बताऊं क्या तुम लोगों को, ये नी, ठीक है। तो जब भी कटे नी, ये आपको याद रखना है, जब भी कटे नी, तो अगर नी कट गई तो आप किसके पास जाएंगे, नर्स के पास जाएंगे। किसके पास जाएंगे, नर्स के पास जाएंगे। तो आप गए किसके पास में गए, नर्स के पास में। और उसकी खास बात यह है कि वो छींक के ठीक कर देती है। क्या कर देती है, छींक के ठीक कर देती है। अलग ही अलग ही लेवल की स्टोरी है, पोपाय द सेलर मैन की तरह या सिंचान की तरह, समझ रहे। तो जब भी कटे नी, जब भी कटे नी तो आप जाएंगे नर्स के पास और वो जो है छींक के ठीक कर देती है, छींक के, छींक के, छींक के। लेकिन तुम्हें लग रहा है उससे ठीक होगा, कुछ नहीं होने वाला। तो उससे फिर वो दोस्त पूछता है कि भाई क्या कर रही है, अलग ही क्या कर रखा है, समझ रहे हो ना। तो वो बोलती है, कहती है कि भाई संयोनी वाला गाना जो है मन से दिन भर गाओ, तभी ठीक होगा, क्योंकि तुम्हारा दर्द है। तुम्हें क्या करना है, तुम्हें अपने दर्द को छुपाना है और तुम्हें अपना जो एनर्जी है ना कहीं और चैनलाइज करना है। तो ऐसे करके आप याद कर सकते हो जबलपुर के सारे डिवीजन। देखो अभी आपको फनी लग रहा होगा, ऑब्वियस सी बात है, लेकिन अगर तुमने ये स्टोरी पे ध्यान दे लिया ना, जब भी कटे नी तो छींक के ठीक करती है। और क्या बोलती है जी, तुम जो हो संयोनी वाला गाना, राइट, सियोनी वाला गाना या कुछ भी है वाला गाना, मन से क्या है जी, दिन भर गाओ, दिन भर गाओ। अब आप कहेंगे कि सर ये क्या चीज है, देखो अब यहां पर जब भी कटे नी में जब, जब का मतलब हो गया जबलपुर। क्या हो गया भाई, जबलपुर, जबलपुर, ठीक है, जब भी कटे नी। अब कट से क्या हो गया जी, कटनी। क्या हो गया गाइस, कटनी, कटनी, राइट। तो कटे नहीं हो गया, कटनी हो गया। Go to nurse, so nurse से क्या हो जाएगा आपको, यहाँ पे डॉक्टर के पास नहीं गया, देख रहा हूं मेरा दोस्त कितना कलाकार था, वो नर्स के पास गया। तो नर्स से याद रखना है नरसिंहपुर, नरसिंहपुर, ये आपको याद रखना है नरसिंहपुर। वो छींक के ठीक कर देती है, तो छींक से क्या होगा, छिंदवाड़ा, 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 राइट। तो छिंदवाड़ा हो गया। फिर आप देखेंगे वो क्या बोलती है जी, नर्स कहती है कि संयोनी वाला गाना मन से दिन भर गाओ। तो संयोनी में क्या हो जाएगा, सियोनी, क्या हो गया, सियोनी, राइट। फिर से देख लो, सियोनी हो गया। बाला से क्या हो गया, बालाघाट, भाई बालाघाट, बालाघाट यहाँ पर काफी कुछ मिलता है, मालूम है तुम लोगों को, मैग्नीज, कॉपर, काफी सारी माइंस, मलाजखंड यहीं पर है बालाघाट में, राइट। गोंड जनजाति इसी क्षेत्र में पाई जाती है, राइट। तो यहां पर आपने देख लिया जी बालाघाट हो गया। बालाघाट वाला, बाला गाना वाला गाना क्या है, मन से दिन भर गाओ। अरे बाला से एक और भी है ना, बाला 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 शैतान का साला, याद आ रहा है ना तीन चार साल पहले का। तो मन से, तो मन से क्या हो गया गाइस, मंडला, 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 राइट। तो मन से क्या है, दिन भर गाओ। तो दिन से क्या हो गया, डिंडोरी, डिंडोरी, राइट। तो दिन से क्या हो गया गाइस, डिंडोरी, दिन भर गाओ। तो दिन भर कुछ नहीं है, बस डिंडोरी हो गया। तो इस तरह से आपने क्या करे जी, जबलपुर के सारे के सारे जिले याद कर लिए। और छिंदवाड़ा से अलग होके जो अभी नया एक हाल ही में जिला बना है वो कौन सा है, तो फिर से एक बार कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए तीनों के तीनों के जिलों के नाम, जिससे मुझे पता चल जाए कि आप लोग सही में क्लास को ध्यान से देख रहे हैं, राइट। तो मैंने आपको जबलपुर से जुड़े हुए सारे के सारे जिले जो हैं वो याद करवा दिए हैं यहाँ पर, तो ध्यान रखिएगा। नरसिंहपुर हो गया, छिंदवाड़ा हो गया, सयोनी हो गया, दैट बालाघाट हो गया, फिर मंडला हो गया, डिंडोरी हो गया, कटनी हो गया और जबलपुर हो गया। याद रहेगा कि नहीं रहेगा बताओ? किसी को अगर नहीं याद रहता है तो बता दो, फिर आपके लिए अलग से व्यवस्था करवाई जाएगी याद करवाने के लिए।
स्टोरी तुम्हारे सामने खुद प्रस्तुत करी जाएगी, तुम्हारे नी को काट के <laughs> नर्स के पास भेज के। क्लियर है? चलिए याद हो गया आप लोगों को। चलिए आगे बढ़ते हैं। Now we move on to the next जिला, next division of Madhya Pradesh, that is Sagar. Sagar के बारे में बात करते हैं और सागर से याद आता है सागर किनारे दिल ये पुकारे, पूरा गाना, लेकिन गाना लिखना नहीं है, गाने से हमें जिले याद करना है। तो याद रखिएगा गाइस कि सागर में काफी सारे जिले हैं, काफी सारे जिले हैं, डिवीजन्स हैं, राइट। और कितने डिवीजन है? छह टोटल डिवीजन है। अब छह के छह के नाम क्या है ये भी मालूम होना चाहिए, कौन कौन से नाम है बताओ। तो सबसे पहले आप देखेंगे छतरपुर, क्या देखेंगे? छतरपुर, याद रखना है छतरपुर देखेंगे। निवाड़ी अभी नया नया बना है, वो भी देख लीजिएगा, ठीक है, निवाड़ी हो गया। फिर आप देखेंगे टीकमगढ़, जो निवाड़ी है नया जिला बना है और ये कब बन के तैयार हुआ है? 2018 में, ये आपको याद रखना है। निवाड़ी हो गया। फिर आप देखेंगे टीकमगढ़ हो गया, फिर आप देखेंगे छतरपुर तो हो ही गया, फिर पन्ना हो गया, दमोह हो गया और सागर तो हो ही गया। तो इसको याद कैसे करना है मेरे भाई? तो याद ऐसे करना है कि छोटा सागर जो है ना, पन्ना पे टीका लगा के दम से गाड़ी उठाता है, <laughs> ऐसे करके गाड़ी उड़ाता है, गाड़ी उड़ाता है, अपन बोलते हैं गर्दा उड़ा दिया, गर्दा उड़ा दिया, गर्दा उड़ा दिया, राइट। तो यहाँ पे छोटा सागर, छोटा सागर मतलब छोटू सा सागर है, मेरे घर में रहता भी है, चाचा जी का बेटा है। तो छोटा सागर जो है क्या करता है गाइस? तो छोटा सागर पन्ना पे, पन्ना पे, पन्ना पे, याद रखना है, पन्ना पे टीका लगा के, पन्ना पे टीका लगा, पन्ना है ये, ये पन्ना है, पन्ना पे टीका लगा के, <laughs> पन्ना पे टीका लगा के ऐसे करके याद कर लो, काफी फनी है। और दम से क्या करता है? गाड़ी उठाता है या गाड़ी उड़ाता है, जैसे गर्दा उड़ा देते हैं ना वैसे गाड़ी उड़ा देता है। तो छोटा सागर जो है याद रखना है, पन्ना पे टीका लगा के दम से गाड़ी उड़ाता है। अब देखो आपको क्या लग रहा होगा कि सर ये क्या है, क्या चल क्या रहा है, लेकिन कुछ नहीं चल रहा है। एमपी की क्लास चल रही है, mp geography की क्लास चल रही है, जिलों को याद करवाया जा रहा है, उन बच्चों को याद करवाया जा रहा है जिनसे याद नहीं होते। जिनको याद है भैया हम आपको सलाम करते हैं, ऐसे करके सलाम करते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप डायरेक्ट याद कर लो। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि भाई आप मत करो, लेकिन अगर आपको अच्छा लग रहा है तो याद कर लो, नहीं तो फिर डायरेक्टली आप इस तरह से भी याद कर सकते हो। My work here is to like, मेरा जो टीचिंग का मेथोडोलॉजी है ना वो यही है कि याद करवाना है। देखो मैं तो दरिया आदमी हूं, दरिया मतलब समझते हो, दरिया नहीं समझते, नहीं समझते। देखो क्या है ना, देखो हमारा काफी लंबा समय हो गया है, अरसा हो गया है पढ़ाते हुए, तो एक एक्सपीरियंस से मुझे ये समझ में आता है कि चीजों को कैसे आसान बनाया जा सकता है ताकि आपके समय में या आपके दिमाग में लंबे समय तक वो बात बैठी रहे, राइट। तो हम भी दरिया हैं, हम भी दरिया हैं, अपना हुनर मालूम है, हम भी दरिया हैं, अपना हुनर मालूम है, जिस तरफ भी चल पड़ेंगे रास्ता बन जाएगा।
जिस तरफ भी चल पड़ेंगे रास्ता हो जाएगा। याद रखिएगा, हम भी दरिया हैं, हमें अपना हुनर मालूम है, जिस तरफ भी चल पड़ेंगे रास्ता हो जाएगा। आपका जज्बा अगर मजबूत हो तो फिर आप भी जहां जाएंगे वहां पर रास्ता बनता चला जाएगा। The point what I am explaining is that guys कि प्लीज आप जो पढ़ाई है उसको डायरेक्शन जो है ना, सही डायरेक्शन दो, सही मार्गदर्शन दो, चीजों को याद करने पे ध्यान दो। चीजों को बार बार पढ़ोगे तो याद नहीं होता है। मेरा ऐसा मानना है कि बार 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 आप अपनी मेथडोलॉजी पे ध्यान दीजिए कि भाई मेथडोलॉजी कैसे चेंज करी जाए ताकि चीजें लंबे समय के लिए याद रहें। Is this very much clear guys? I hope you are getting it right. तो यहां पर हम लोगों ने देखा सागर के बारे में। अब हम लोग बात करते हैं उज्जैन के बारे में। तो जय महाकाल, <laughs> ठीक है, उज्जैन के बारे में बात करते हैं तो उज्जैन में जय महाकाल, महाकाल के दर्शन देखने को मिलते हैं, you know very well right. तो महाकाल की बात करें ना तो यहाँ पर भी काफी सारे जिले हैं, काफी सारे जिले हैं। और जिले कौन कौन से हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे नीमच हो गया, मंदसौर हो गया, रतलामी से हो गए, आगर हो गया, उज्जैन तो है ही, देवास भी है और शाजापुर भी है। अब कई बच्चों को ये लगेगा देवास इंदौर में आता है, नहीं भैया, देवास जो है वो उज्जैन में आता है। आप कहेंगे कि जो रतलामी सेम है वो उज्जैन में आता है, तो हाँ भाई रतलामी सेव है, उज्जैन में मिलेंगे ही मिलेंगे। नीमच की बात करिए तो नीमच भी है, राइट। तो यहाँ पर आप देखेंगे कई सारे अलग अलग जिले हैं। उज्जैन डिवीजन में कितने जिले हैं जी, एक दो तीन चार पांच छह सात, तो सात डिवीजन, वो सॉरी सात डिस्ट्रिक्ट जो हैं वो आपको उज्जैन में देखने को मिलते हैं। अब याद कैसे करा जाए, राइट? तो याद करने का एक बहुत ही आसान तरीका है और बस कुछ नहीं है, आप इतना बस बोल दीजिए मेरे साथ कि देव जैन को अगर, देव जैन को अगर, किसको गाइस, देव जैन को अगर, किसको, देव जैन को अगर, देव जैन को अगर रात को सजा हुई, <laughs> देव जैन को अगर रात को सजा हुई ना, देव जैन को अगर रात को सजा हुई तो अमन जो है वो नीम के लड्डू खाएगा। मेरे साथ बोलो तो यार, क्या बोला मैंने, देव जैन को, किसको जी, देव जैन को अगर रात को सजा हुई, अगर रात को सजा हुई तो अमन जो है नीम के लड्डू खाएगा। क्या खाएगा अमन, नीम के लड्डू खाएगा। बस आपको इतना ही याद रखना है, देव जैन को अगर रात को सजा हुई तो अमन जो है नीम के लड्डू खाएगा। आपको लग रहा है अमन कौन है जी, यहाँ पे अमन। देव जैन कौन है, तो देव जैन कोई करके लड़का है। अब देखो फिल्म पिक्चराइज करो देव जैन से, देखो देव से क्या होगा आपका देवास। जितने लोगों को समझ में आ रहा है ना प्लीज कमेंट जरूर करिएगा, इससे हमें ये पता चलेगा कि हमें आपको याद करवाना है। देखो दो तरीके के पढ़ाने का तरीका होता है, जैसे दो तरह से पढ़ाने का तरीका होता है। एक क्या होता है कि मैं आपको बता देता मैप दिखा के कि अरे बेटा ये जो है ना बेटा नीमच है, बेटा ये जो है ना मंदसौर है, बेटा ये जो है ना रतलाम है, अरे बेटा ये जो है ना ये उज्जैन है, अरे बेटा ये आगरा है, ये आगर है और ये शाजापुर है और ये देवास है, बेटा याद कर लेना। कितनों को याद होता?
समझ रहे हो ना? मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि याद नहीं होगा, लेकिन मैं ये आप लोगों को दरख्वास्त करूंगा, बताना चाहूंगा, चाहे मैं आप लोगों को ये बताना चाहूंगा गाइस कि आपको तरीका थोड़ा सा चेंज करना होगा। Is this very much clear guys, right? तो याद कैसे कर सकते हो? अब देव जैन को, अब देव से देवास हो गया, जैन से क्या हो गया? उज्जैन हो गया, उज्जैन, राइट, महाकाल, जय महाकाल, राइट। आगर से आगर हो गया, राइट। फिर आप देखेंगे रात को सजा हुई, तो रात से क्या होगा? रतलाम, तो रतलामी सेव वाला रतलाम हो गया। सजा से क्या हो गया गाइस? शाजापुर, <laughs> शाजापुर, राइट, तो शाजापुर हो गया। फिर आप देखेंगे अमन से मंदसौर, अमन मंदसौर, ऐसे नाम सेम सेम लग रहे हैं ना, सेम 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 वाला, तो अमन मंदसौर। फिर नीम से क्या हो गया? नीमच, नीम से क्या हो गया गाइस? नीमच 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 नीमच, राइट। तो नीम से नीमच हो गया, और लड्डू खाएगा तो वो तो कोई खास है ही नहीं है। तो आप लोगों ने क्या करा जी, कमेंट बॉक्स में प्लीज ये ट्रिक लिख दो, नहीं लिख रहे हो तो अपनी कॉपी किताबों में लिख दो, पेन लेके लिख दो, मैं भी तुम्हारे साथ लिख देता हूं। लो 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 लो, ये देखो ये लिख गया, राइट, मैंने भी लिख दिया, तुम भी लिख दो, क्लियर है? <laughs> ठीक है, नहीं दिख रहा है, देखो मैंने लिखा है, तुम लोगों को लग रहा है नहीं लिखा होगा, तो ये देखो लिखा हुआ है, क्लियर है। तो याद रखना है आप लोगों को, ये जो ट्रिक है बहुत आसान ट्रिक है। देखो याद करने का तरीका होता है, मैं इसलिए क्लास में थोड़ा फन क्रिएट करता हूँ ताकि आप लोग बोर ना हो, लंबे समय तक पढ़ते रहें, ध्यान देते रहें। इतने सारे फैक्ट्स हैं, एमपी आप लोग जानते हो, एमपी का प्रीलिम्स जो है उसमें फैक्ट्स ही फैक्ट्स आते हैं। मैं अगर आप लोगों के लिए इस तरह से कुछ कमेंट्री ना दूं तो आप लोग भी बोर हो जाएंगे। कई बच्चों को ऐसा लग रहा होगा कि ठीक है सर चलता है, तो पर चलता है तो दौड़ने दो, ठीक है, लेकिन याद करते रहो। अब हम बात करते हैं इंदौर के बारे में। Indore cleanest city of India, छह बार से बिल्कुल झंडे गाड़ रखे हैं इंदौर में। और यहां पर आपको देखने को मिलेगा आठ जिले हैं। कितने जिले हैं गाइस? आठ जिले हैं। और आठ कितने सारे जिले होते हैं भाई। देखो झाबुआ हो गया, झाबुआ, ऐसा लग रहा है कि झाबुआ, तो ये झाबुआ ही है, ठीक है, ऐसा लग रहा है झाबुआ। यहाँ पे कड़कनाथ का मुर्गा मिलता है, कड़कनाथ, ठीक है, अगर किसी के पास हो तो मेरे को भेज देना यार, मैं भी देखूं, मैंने आज तक देखा नहीं है, राइट। झाबुआ हो गई। फिर अली भाई का राज है यहाँ पे, अली राजपुर, राइट, अली राजपुर हो गया, राइट। फिर आप देखेंगे धार, तो धार डी एच ए आर, धार, तो ये आपको याद रखना है, धार, माही नदी यहीं से निकल के आती है धार से। फिर आप देखेंगे नेक्स्ट जो जिला है वो इंदौर तो खुद है ही, तो यहाँ इंदौर लिखा ही हुआ है। फिर आप देखेंगे बड़वानी। अब देखो यहां पर जो चार जिले हैं ना, उनको निमाड़ क्षेत्र कहा जाता है। क्या कहा जाता है? निमाड़। तो बड़वानी हो गया, फिर आप देखेंगे खंडवा, फिर एक और हो गया खरगोन, और बड़वानी के अलावा बी से एक और है जिसका नाम है बुरहानपुर।
ये आपको याद रखना है। तो इस तरह से आप देखेंगे एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, बस नौ दस ग्यारह नहीं करना है, तो आठ नौ दस ग्यारह, फिर वो गाना हो जाएगा, तुम डांस करने लगो, तुम्हारा मूड बन जाएगा, फिर तुम पढ़ोगे नहीं। इसलिए भाई प्लीज क्लास पे ध्यान दो, सिर्फ एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, बस आठ, आठ जिले जो हैं आपके इंदौर में आते हैं, जिसमें झाबुआ हो गई, अलीराजपुर हो गए, धार हो गए, फिर आप देखेंगे <laughs> बड़वानी हो गए, खंडवा हो गया, खरगोन हो गया और आखिरी में बुरहानपुर हो गए। कई बच्चों को ये कंफ्यूजन रहती है कि भैया खंडवा कौन सा है और खरगोन कौन सा है, होती है कि नहीं होती है? तो खंडवा और खंडवा और खरगोन में कंफ्यूजन ना हो तो इसको याद करने का कोई मतलब टफ तरीका नहीं है, बहुत ही आसान तरीका है। देखो जो खरगोन है ना वो इस तरह से जैसे नर्मदा जाती है ना, तो जो खरगोन है ना वो कुछ इस तरह से ऐसे करके निकल जाता है, राइट। मतलब सबसे आखिरी में अगर हम वेस्टर्न साइड की बात करें तो खरगोन है, और खरगोन के पास में यहां पर इस क्षेत्र में खंडवा देखने को मिलता है। Is this very much clear? Is this very much clear guys? ठीक है, याद रहेगा ये आपको? हाँ जी बताइए, चलिए याद रहेगा। अब देखिए आप लोग इसको देखिए, राइट, यहां पर आप देख पा रहे हैं कौन कौन से जिले हैं। मैं आप लोगों से ये दरख्वास्त करूंगा कि गाइस प्लीज आप लोग ये बताइए कि कौन कौन से जिले हैं, कौन कौन से जिले हैं जो कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पक्का उसी से टच होके जाती है। ये कौन सी लाइन है? अच्छा ये बताओ जरा, लाल वाली लाइन, ये जो लाल वाली लाइन है, ये जो बनी हुई है, ये कौन सी लाइन है, जरा देख के बताओ जरा। जब तक मैं चाय में चीनी मिला लेता हूं क्योंकि इसमें चीनी कम है। बताइए। हाँ जी क्लियर है, याद रहेगा? बताओ जरा, बताओ कौन कौन से जिले हैं जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से टच होके जाते हैं? पक्का ना, कैप्रिकॉन से तो जाते नहीं है, इक्वेटोरियल रीजन से भी नहीं जाता है, तो याद रखना है। देखो यहां पर रतलाम हो गया सबसे पहले, कौन कौन से जिले हैं तो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा रतलाम, तो रतलाम हो गया। फिर आप देखेंगे रतलाम के बाद उज्जैन को, फिर आप देखेंगे आगर को, <laughs> ठीक है, फिर आप देखेंगे राजगढ़ को, राजगढ़ हो गया। फिर आप देखेंगे शाजापुर को। अब शाजापुर क्या टच कर रहा है? नहीं कर रहा है, ये आपको याद रखना है। Shajapur is not touching, not touching, not touching, दूर से ही going going, right, not touching. Shajapur is like no, सजा मिलेगी मेरे को, पिछली बार भी सजा मिली थी। फिर आप देखेंगे भोपाल, फिर सीहोर, फिर विदिशा, फिर रायसेन, फिर सागर, फिर दमोह, फिर जबलपुर, फिर कटनी, फिर उमरिया, फिर शहडोल। बस इतना आपको याद रखना है। अब ट्रिक क्या है याद करने की? ट्रिक है जब दम कटनी उमरासा। क्या है? पूरी ट्रिक नहीं बताई ना, तो याद रखना है रउआ राशि भवरासा जब दम कटनी उमरासा। सब लोग मेरे साथ पांच बार बोल दो, रउआ राशि भवरासा जब दम कटनी उमरासा। दस बार बोलो, रउआ राशि भवरासा जब दम कटनी उमरासा, रउआ राशि भवरासा जब दम कटनी उमरासा। बोलो जरा मेरे साथ, बोलो जरा। दस बार कमेंट बॉक्स में लिख दो, दस बार किताबों में लिख दो, जहां लिखना है वहां लिख दो, दीवालों पे लिख दो, हाथ पे लिख लो, याद कर लो। क्योंकि मेरा एक मित्र था, उसका आउट जो इंटरव्यू आउट हुआ वो इसलिए हुआ क्योंकि उससे बस यही चीज पूछी गई थी।
और वो इसका आंसर नहीं दे पाया था। सो यही पूछा गया था और वो आंसर नहीं दे पाया था। मतलब क्या होता है ना, डायरेक्टली उस टाइम पे प्रेशर रहता है, आपसे ये पूछते हैं वो इम्प्रॉम्प्टू लाइक कि बताइए जरा, तो रउआ राशि भवरासा जब दम कटनी उमरासा। अब रा से क्या हुआ है? राजगढ़, पक्का ध्यान से बताना। देखो रा से अगर आप देखेंगे यहां पर रतलाम, सबसे पहले देखो स्टार्टिंग करो रतलाम, रतलाम, राइट। फिर ऊ से क्या हो गया? उज्जैन। फिर रउआ, आ से क्या हो गया? आगर। क्या हो गया गाइस? आ से आगर, राइट, रउआ। फिर रा से क्या हो गया? रा से राजगढ़, राजगढ़, राइट, राजगढ़। रा सी, सी से क्या हो गया? सीहोर, सीहोर, राइट, सीहोर। राशि, फिर भवरासा, भा से क्या हो गया आपका? भोपाल। भाई भोपाल को कैसे भूल सकते हो, भोपाल, राइट, भोपाल। भा के बाद बा आता है, तो बा से क्या हो गया आपका? विदिशा, विदिशा, ये आपको याद रखना है विदिशा। फिर विदिशा के बाद आप देखेंगे, विदिशा के बाद आप देखेंगे राइट, यहां पर रायसेन, क्या देखेंगे? रायसेन, राइट। फिर भवरासा, सा से क्या हो गया? सागर, क्या हो गया गाइस? सागर, राइट। फिर सागर के बाद आपको देखने को मिला दमोह, क्या देखने को मिलेगा? दमोह, दमोह। फिर दमोह के बाद आपको देखने को मिला जबलपुर, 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 राइट। जब दम कटनी, तो दम से क्या हो जाएगा? दम से दमोह हो गया, कटनी तो कटनी से हो गया कटनी, कटनी भाई कटनी, राइट। फिर उमरासा, तो उम से हो गया उमरिया, क्या हो गया गाइस? उमरिया। यहां से क्वेश्चंस आते हैं mppsc में, राइट। उमरिया, इस पे चार पांच बार क्वेश्चन आया है, कई बच्चे तब भी गलत करे होंगे, जो नहीं करे भैया आपको सलाम करते हैं, लेकिन जो कर दिए गलती उनके बारे में मैं बता रहा हूं, इसलिए थोड़ा सा टेंशन मत लेना। तो उमरा सा, सा से क्या हो गया? शहडोल, राइट। तो ये इस तरह से आपको याद करना है। I hope you remember this. एक बार और देख लीजिए अपनी कॉपी में मैप जो आपके सामने बना हुआ है, इसको देख लीजिए और याद करिए। याद हो गया? चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम लोग, राइट। अब हम लोग बात करते हैं कुछ फैक्ट्स के बारे में। तो देखो यहां पर अगर आप देखते हैं ना, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है passes through the middle of Madhya Pradesh और चौदह जिलों से ये टच होके जाती है, राइट। यहाँ पे आपको याद रखना है चौदह जिलों से टच होके आती है। अब चौदह जिले जो है यहाँ पर अपन लोगों ने देख लिए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह जिले देखना है, राइट। यहाँ पर कंफ्यूजन क्या होती है, शाजापुर को लेकर होती है, लेकिन यहाँ पर एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, चौदह जिले ही तो है, क्लियर है। तो यहाँ पे शाजापुर नहीं आता है, ये आपको याद रखना है। तो ये आप सारे के सारे जिले भी देख सकते हैं, क्लियर कट लिखे हुए हैं, हिंदी में भी लिखे हुए हैं, इनको भी देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर कि मध्य प्रदेश में तीन और जिले जो ऐड करे गए थे वो कहाँ कहाँ पर है, फिर से एक बार याद कर लीजिए। देखो निवाड़ी के बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया है। फिर रिसेंटली जो रीवा से अलग होकर बना है वो है मऊगंज। कौन सा है गाइस? मैंने स्टार्टिंग में कंफ्यूज करा था आपको, याद रखना है, कंफ्यूजन से सॉल्यूशन मिलता है। <laughs> तो रीवा में मऊगंज है, क्लियर है, ये बन गया। फिर आप देखेंगे जो छिंदवाड़ा से अलग होकर बना है वो पांडुरना है। कौन सा है गाइस? पांडुरना, राइट, पांडुना। फिर आप देखेंगे सतना, सतना से भी कुछ अलग होके बनाए। अब क्या अलग होके बनाए ये बताइए। वहां पे मैया जी की नगरी है, है कि नहीं है? एक गाना है, खेल पंडा खेल पंडा खेल पंडा रे मोहे आ गई भवानी खेल पंडा रे, वहीं का है मैहर, है कि नहीं है? तो मैहर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, सतना से अलग होके बना हुआ है। क्लियर है? चलिए ये भी आप लोगों ने देख लिए। आपको सब कुछ बहुत चुटकियों में याद हो जाता है, ये आप लोगों की खास बात है। पक्का होता है ना याद? कंफ्यूजन तो नहीं है? याद हो गए? चलो अब हम लोग मध्य प्रदेश की सैर करते हैं और हम लोग चलते हैं वादियों में, पहाड़ों पे बात करेंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा तुम लोग पेट्रोल गाड़ी में डलवा लो, ईंधन भरवा लीजिए आप लोग। अब हम लोग चलने वाले हैं कई सारी पहाड़ियों के बारे में, फिजियोग्राफी ऑफ मध्य प्रदेश के बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो अगर आप मध्य प्रदेश को देखते हैं ना, तो जो सबसे ऊपर का एरिया है ना, उसको बोला जाता है मध्य भारत का पठार, plateau of of Madhya Bharat, right, Madhya Bharat का पठार, राइट। अगर हम ऊपर देखते हैं तो ये मध्य भारत का पठार होगा, लेकिन नीचे की बात करें तो ये है बुंदेलखंड का पठार का प्लेट्यू, बुंदेलखंड प्लेट्यू, ये आपको याद रखना है। अब बुंदेलखंड का जो प्लेट्यू है ना, ये पूरा का पूरा इस तरह से, इस तरह से ये जो है एरिया आ जाता है, क्लियर है। फिर बुंदेलखंड है तो भैया बघेलखंड को क्यों छोड़ रहा हूं, तो इस कॉर्नर में आपको देखने को मिलेगा बघेलखंड वाला रीजन, राइट। तो इसको हम बोलेंगे बघेलखंड का पठार। क्या बोलेंगे हम लोग गाइस? बघेलखंड का पठार। क्या बोलेंगे गाइस हम लोग? बघेलखंड का पठार। ये आपको याद रखना है गाइस, बघेलखंड का पठार, ये भी आपको याद हो गया, इसमें कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए। फिर हम लोग चलते हैं आगे, सबसे आगे थोड़ा सा मतलब आगे मतलब यहीं पर बीच में, तो बघेलखंड और बुंदेलखंड के बीच में जो देखने को मिल रहा है वो है रीवा का पठार। रीवा रे रीवा, रीवा रे रीवा, अरे रीवा, तो रीवा का पठार यहीं पर है, ठीक है। रीवा से अलग होके एक नया जिला भी बना है, तो ये आप लोग जानते हैं कौन सा जिला बना है, फिर से आप लोग आंसर दे सकते हैं। आगे बढ़े अब हम लोग थोड़ा सा नीचे की तरफ चलते हैं, तो ये सतपुड़ा रेंज है, Satpura range, Satpura range, Satpura range, Satpura range, right. तो ये सतपुड़ा रेंज है, तो याद रखना है नर्मदा के नीचे की क्षेत्र वाला एरिया है, यहाँ पे सतपुड़ा रेंज है। नर्मदा के ऊपर वाला एरिया है उसको हम बोलते हैं विंध्या क्षेत्र, विंध्या रेंज, राइट। तो ये जो अगर हम सैंडविच बनाते हैं, जैसे अगर आप लोग देखें तो सैंडविच में ऊपर पहले आपने एक पाव रखा, ठीक है, जैसे मैकडी का बर्गर होता है, ठीक है। बीच में आपने क्या करा, आपने कहा कि हमें चाहिए क्रीमी और बिल्कुल मतलब आलू पेटी, राइट। तो बीच में तुमने आलू पेटी भर दिया। तो ये जो आलू पेटी वाली जो चीज है ना, ये क्या है जी, नर्मदा रिवर, राइट। ये नर्मदा रिवर हो गई। कौन सी रिवर हो गई भाई, Narmada river, Narmada river, Narmada river, Narmada river, right. ये हो गई नर्मदा, ठीक है। और ये नर्मदा जो रिवर है ना गाइस, ये बहती है रिफ्ट वैली में। कहां पर जी, रिफ्ट वैली में, मतलब घाटी में, राइट, रिफ्ट वैली में बहती। अब बर्गर था ऊपर तो आपने बर्गर रख दिया, अब नीचे बेस में कौन सा बर्गर, तो नीचे भी तुमने एक बेस में बर्गर रखवा दिया, और ये जो बर्गर है ये है सतपुड़ा की पहाड़ी, राइट। तो ये आप याद रखिएगा, सतपुड़ा की पहाड़ी सबसे नीचे, बीच में नर्मदा, ऊपर विंध्या, राइट। फिर थोड़ा सा ऊपर चलते हैं तो यहां पर आपको देखने को मालवा, मालवा, थोड़ा सा ऊपर चलते हैं तो यहां पर हो गया मालवा। और अगर हम लोग वेस्टर्न साइड की बात करें तो यहां पर देखने को मिलेगा अरावली, अरावली पर्वत। ये आपको याद रखना है, कौन सा है गाइस, अरावली पर्वत, राइट। तो यहां पर आप इन सब चीजों को देख लीजिए, एक बार और देख लीजिए गौर से, गौर से देख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। I hope you remember this, ठीक है। एक और मैप है यहां पर, फिर से अगर अपन देखें, जैसे कि देखो ये ऊपर वाला जो एरिया है ना, ऊपर वाला एरिया है, इसको हम क्या बोलते हैं गाइस, ये वाला एरिया मध्य भारत का पठार, तो प्लेट्यू ऑफ मध्य भारत, क्लियर है। फिर अपन देखते हैं इस क्षेत्र को, तो ये हो गया बुंदेलखंड, बुंदेलखंड हो गया, राइट। फिर अगर आप यहां पर देखते हैं तो ये हो गया आपका बघेलखंड, बघेलखंड हो गया, राइट। ये देख लिया अब आपने। फिर यहां पर इस क्षेत्र को अगर आप देखते हैं तो रीवा पन्ना प्लेट्यू, क्या हो गया गाइस, रीवा पन्ना का प्लेट्यू, क्लियर है, ये भी याद हो गया। फिर अगर आप देखते हैं इस क्षेत्र में तो इस तरह से ये बनाया पाव, राइट, ये क्या हो गया विंध्या। थोड़ा सा लोकेशन मालूम होना चाहिए। अभी हम लोगों ने पेटी के बीच में कौन सा रिवर भरा, और ये जो मसाला है रिवर वाला जो है ये हो गया आपका नर्मदा, क्या है गाइस, नर्मदा, राइट, नर्मदा। फिर आप देखेंगे सबसे नीचे, बिल्कुल सबसे नीचे ये वाला जो क्षेत्र देखने को मिल रहा है, तो ये जो क्षेत्र है ना ये हो गया सतपुड़ा, सतपुड़ा, राइट। तो इस तरह से आप देखेंगे ना यहां पर आपको पूरा का पूरा याद हो जाएगा। अब आप कहेंगे कि सर ये वाला जो क्षेत्र है ये कौन सा है, तो अभी हम लोगों ने देखा कि ये वाला जो क्षेत्र है ये अरावली पर्वत श्रृंखला वाला, मतलब अरावली पर्वत श्रृंखला वाला है, राइट। इस तरह से अरावली पर्वत जो है श्रृंखलाएं देखने को मिलती हैं, बल्ली, राइट, श्रीवल्ली की तरह है, राइट, अरावली तो श्रीवल्ली ऐसे होता है, श्रीवल्ली, राइट, तो इस तरह से अरावली देखने को मिल रहा है, तो अरावली हो गए। अब अरावली की खास बात क्या है, यहाँ पर सबसे ऊंची जो चोटी है वो है माउंट आबू, राइट, ये आपको याद रखना है। क्या है भाई? माउंट आबू, राइट, ये आपको याद रखना है माउंट आबू को, क्लियर है, माउंट आबू हो गया। फिर आप देखेंगे यहाँ पर अरावली हो गया, माउंट आबू हो गया। फिर आप देखेंगे दो तीन चीजें और जो क्लियर होना चाहिए, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि सतपुड़ा जो घाटी देखने को मिल रही है ना, इसमें कई सारी पीक्स हैं, कई सारी पीक्स हैं, कई सारी पहाड़ियां हैं। इनको याद करने का बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ईजी तरीका है। वो क्या है? राग मामा अमर हो गए। <laughs> राग हमारे जीवन में भी एक राग थी जिसको बोलते हैं म्यूजिक, <laughs> ठीक है, तुम और कुछ मत समझ बैठना। तो राग मामा अमर हो गए, राग मामा अमर हो गए, याद रखना, राग मामा अमर हो गए, क्लियर है। तो रा से क्या हो गया? राज पीपला रेंज। रा से क्या हो गया गाइस? राज पीपला रेंज। रा से क्या हो गया गाइस? राज पीपला रेंज। रा से क्या हो गया? राज पीपला रेंज। राज पीपला रेंज कहां पर है? यहां पर है, देखने को मिल रहा है आपको, देखो यहां पे राज पीपला रेंज। गा से क्या हो गया? गाविलगढ़ हिल्स। गा से क्या हो गया? गाविलगढ़ हिल्स। फिर आपको महादेव हिल्स, मैकाल हिल्स और अमर हो गए, तो अमर से क्या हो गया? अमरकंटक, राइट। अमर से क्या हो गया गाइस? अमरकंटक। तो इस तरह से आप देखेंगे रा ग मा मा अमर हो गए, ठीक है, पक्का, ओके मैन, याद हो गया आपको, क्लियर है। तो ये हम लोगों ने क्लियर कट याद कर लिया, करा कि नहीं करा? बहुत अच्छे से याद करा, मजा आ गया, ठीक है। तो यहां पर आप फिर से इस मैप को देख लीजिए, सेंट्रल इंडिया का प्लेट्यू कहां पर है, बुंदेलखंड। अभी देखो, अभी मैंने आप लोगों को एक मेजर लोकेशंस बताई है कि भाई आपको एटलीस्ट ये लोकेशंस तो पता होनी चाहिए कि भाई मालवा क्षेत्र, अब मालवा क्षेत्र जो है ना, ये वाला पूरा जो एरिया बच गया, ये हो गया मालवा का प्लेट्यू, मालवा, राइट, मालवा का प्लेट्यू। अभी देखो मेजर बनाया है मैंने, ये मत समझना कि अरे सर आपने मालवा बनाया, ये वाली लाइन के नीचे मैं यहाँ पे खड़ा हुआ था, ये तो मालवा होता ही नहीं है। भाई अभी मेजर मेजर याद करो थोड़ा सा कि भाई मेजर कौन सा एरिया कैसा है, क्लियर है। फिर हम बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं अब हम लोग protected areas of Madhya Pradesh. चूंकि हम लोग बात कर रहे हैं एमपी के geography की, तो कुछ क्षेत्र हैं जैसे, मतलब इस पे क्वेश्चंस तो एज सच आते ही आते हैं, <laughs> भूल तो सकते नहीं हो तुम। तो कौन कौन से प्रोटेक्टेड एरियाज हैं मध्य प्रदेश के? प्रोटेक्टेड एरियाज का मतलब समझते हो तुम लोग? प्रोटेक्टेड एरियाज जैसे आप लोगों का घर आपका प्रोटेक्टेड एरिया में काउंट होता है, ऐसे ही शेरों के लिए, किसके लिए? टाइगर्स के लिए, राइट, कई सारे रिजर्व्स बना रखे हैं, लायंस के लिए, राइट, या फिर हम देखें घड़ियाल सेंचुरीज देखने को मिलती हैं, कई सारे नेशनल पार्क्स देखने को मिलते हैं, कई सारे फॉरेस्ट रिजर्व्स देखने को मिलते हैं। तो ये जो क्षेत्र है ना, हम इनके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले श्योपुर में चलते हैं, तो यहाँ पे कूनो पालपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देखने को मिलेगा। क्या गाइस? कूनो पालपुर, कूनो पालपुर, Kuno Palpur wild life sanctuary, ये आपको याद रखना है गाइस। सबसे पहले अगर आप देखते हैं ऊपर की तरफ, राइट, तो श्योपुर क्षेत्र में आपको देखने को मिल जाएगा कूनो पालपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ये जो देखने को मिल रहा है ना, ये वाला क्षेत्र श्योपुर, यहाँ पे है कूनो, कूनो बेटा कूनो कूनो, ठीक है। अच्छा ये बताओ, नामीबिया से अभी कुछ टाइगर्स आए थे, राइट, अब वो कौन सी सेंचुरी में आए थे ये भी आप बताइए। कूनो में आए थे क्या नौरादेही में आए थे, मैं तो भूल गया। अच्छा ये बताओ उनमें से कोई बचा भी है या फिर अभी सब हो गए, बताओ ना। अरे बताओ ना, अभी कुछ दिन पहले ही तो आए थे, नहीं मालूम तुम्हें? ये भाई तुम्हें यही नहीं मालूम है? आए थे, आए थे, ठीक है, और उनमें से कुछ डेथ भी कर गए, किस कारण से करे अपन को नहीं मालूम है, वो अपन को इस पर टिप्पणी नहीं करनी, एक शेर तो यहीं पे घूम रहा है खुला, क्लियर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं guys, Kuno Palpur wild life sanctuary हो गई। फिर गांव है एक जो कि घटिया है, बोलना नहीं है, मतलब थोड़ा सा मतलब ऐसे याद करने के लिए बोल रहा हूं, नहीं तो तुम लोग कट्टे निकाल लो, मुरैना के लोग वैसे ही हमें डर लगता है। तो गांव जो है वो है घटिया, याद करने के लिए, वहां पे कट्टे नहीं होते इसलिए घटिया है <laughs> ठीक है। तो घाटी गांव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, घाटिया गांव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये आपको याद रखना है। फिर आप देखेंगे यहीं पर national Chambal wild life sanctuary हो गई। तो इस तरह से एक दो तीन करके चंबल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गई, ये भी चंबल क्षेत्र में देखने को मिलती है, ये हो गई। फिर करेरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, राइट, करेरा। फिर आप देखेंगे निवाड़ी वाले क्षेत्र में, निवाड़ी, निवाड़ी वाले क्षेत्र में ओरछा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ओरछा, बहुत सारे मंदिर हैं ओरछा में, क्लियर है, ओरछा हो गया। ऐसे ही आप देखेंगे Karera, Karera wild life sanctuary हो गया। फिर आप देखेंगे Ken Gharial wild life sanctuary, Ken Gharial wild life sanctuary, तो ये हो गया केन घड़ियाल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये आपको याद रखना है। फिर आप देखेंगे Bagdara wild life sanctuary, Bagdara, Bagdara रे Bagdara, Bagdara, Bagdara wild life sanctuary, ये बगडारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गई। फिर आप थोड़ा सा नीचे आएंगे ना तो आपको देखने को मिलेगा Son Gharial wild life sanctuary, Son Gharial, क्या guys, Son Gharial wild life sanctuary, ये हो गया। ऐसे ही आप देखेंगे Sanjay tiger reserve, Sanjay tiger reserve, right, Sanjay tiger reserve. फिर आप देखेंगे बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व। अब बांधवगढ़ कहां पर है बताओ जरा, मंडला में है, छिंदवाड़ा में है, श्योपुर में है, मुरैना में, कहाँ है बांधवगढ़? तुम लोग बताओगे कहां पर है? मैप में दिख रहा है, अभी सारा का सारा मैप पढ़ाया है मैंने आप लोगों को याद करवाने के लिए, तो थोड़ा आप लोग भी अपना दिमाग लगाइए, अगर नहीं याद आ रहा है तो दिक्कत वाली बात है कि कौन कौन से क्षेत्र में आपको बांधवगढ़ देखने को मिलेगा, राइट, ये आपको याद रखना है। फिर आप देखेंगे कान्हा टाइगर रिजर्व, कान्हा, अब कान्हा कहां पर है ये भी बताइए। पेंच देखने को मिल रहा है आपको, Pench tiger reserve, comment box में मतलब रिकॉल करने की कोशिश करिए। देखिए अभी mppsc का प्रीलिम्स बहुत ज्यादा करीब है, ये आप लोग भी जानते हैं, राइट। चूंकि प्रीलिम्स करीब है तो इसलिए मैं आप लोगों से एक मतलब दरख्वास्त करूंगा कि भाई तुम लोग इन सब चीजों को डायरेक्टली याद करो। जैसे कि भाई Gandhi Sagar wild life sanctuary कहां पर है, खुद से देखो, सर्च करो कि भाई ये कौन सा एरिया है, ये रतलाम है, नीमच है, मंदसौर है या आगरा है, आगर है, ठीक है। तो ये आप Gandhi Sagar wild life sanctuary को भी देखिए, एक बार सोचिए, मतलब कोशिश करिए कि हाँ ये कहां पर हो सकता है। फिर आप देखेंगे Narsinghgarh wildlife sanctuary, guys Narsinghgarh, Narsinghgarh wildlife sanctuary ये हो गया। फिर आप देखेंगे Singhori wildlife sanctuary, Singhori, Singhori wildlife sanctuary हो गई, बड़विहार नेशनल पार्क हो गया, खियोनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया, रातापानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया, सतपुड़ा टाइगर रिजर्व हो गया। अब ये कहां कहां पर है आप लोगों को बताना है। फिर से मैं बोल रहा हूं ना कि मैं जिले नहीं बता रहा हूं, जानबूझ के नहीं बता रहा हूं, ताकि आप लोग रिवाइज करें, आप लोग रिलोकेट करें कि हाँ ये कहां कहां पर है, राइट। इनको अपने मैप में आप गूदिए कि हाँ कहाँ कहाँ पर है भाई, ये नौरादेही कहाँ है, सिंघोड़ी कहाँ पर है। ये हम लोग पेंच के बारे में सुनते थे, मोगली के बारे में पढ़ते सुनते थे, तो ये मोगली टाइगर लैंड जो है कहाँ पर है, रुद्यार्ड किपलिंग ने इस पे किताब लिखी थी, ये कहाँ पर है। तो इस तरह से याद करिए, रिकॉल करिए, एक बार रिकॉल करने की कोशिश करिए। नहीं होगा मुझे मालूम है, डोंट वरी, कई बच्चों को रिकॉल हो भी रहा होगा, कई को नहीं हो रहा होगा। तो नहीं हो रहा है तो मैप में देखिए, नहीं तो अभी हम आने वाली क्लास में, नेक्स्ट क्लास में उसको सबको याद करवा देने वाला हूँ, डोंट वरी, चिल रहो, राइट। लेकिन अभी रिकॉल करो, दुर्गावती हो गया, पन्ना है ना, पन्ना में ही है, नौरादेही ये हो देखने को मिल रहा है। फिर आप देखेंगे सरदारपुर है ना, धार में है सरदारपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। इस तरह से आप लोग सारे के सारे देख लिए। Is this very much clear guys? बताइए, इसमें कोई भी डाउट हो तो बताइए। I want if you have any doubt, कोई भी कंफ्यूजन है तो बताइए जरूर। पक्का डाउट नहीं है? हाँ जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग रिवर सिस्टम्स को देखते हैं। यहां पर आप देखिए सबसे ऊपर, अब विजुअलाइज करिए आप लोग सारे के सारे बच्चे, प्लीज विजुअलाइज करिए। यहां पर अगर आप देखते हैं ना, सबसे ऊपर अगर आप देखते हैं, सबसे ऊपर इस क्षेत्र में जो सबसे ऊपर है मुरैना भिंड वाले क्षेत्र में, चलो गाड़ी को थोड़ा वहां पे मोड़ो, नाव को। तो अब हम लोग देख रहे हैं river systems of Madhya Pradesh. River systems में अगर आप देखते हैं तो सबसे ऊपर आपको देखने को मिल रहा है भिंड, मुरैना और श्योपुर। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? भिंड, मुरैना और श्योपुर, ये आपको तीनों के तीनों क्षेत्र जो है यहां से रिवर निकल के आती है जिसका नाम है जी चंबल। कौन सी है जी? चंबल। अब देखो चंबल जा रही है इन तीनों के पास से। उसके अलावा अगर आप देखते हैं तो पुनासा आगर से निकल रही है। ऐसे करके अगर आप देखें, इमेजिन करो भाई, इमेजिन करो सारे के सारे बच्चों, कौन कौन सी रिवर्स है यहां पर, कौन कौन सी रिवर्स है यहां पर, काफी सारी रिवर्स है। क्लियर है? काफी सारी रिवर्स है।
ठीक है, सबसे ऊपर चंबल हो गई। फिर आप देखेंगे नर्मदा। अब नर्मदा तो मैया है, नर्मदा मैया ये आपको देखने को मिल रही है। इस तरह से नर्मदा बिल्कुल होशंगाबाद, हरदा सबसे होते हुए जाती है। तो ये सब मैं पढ़ाने वाला हूँ, डोंट वरी, जस्ट चिल, सब कुछ रिवाइज करवा दूंगा, सब कुछ याद करवा दूंगा, अभी आपको सिर्फ ध्यान देना है, ठीक है। तो यहां पर आप देख रहे हैं नर्मदा हो गई, फिर कई सारी जैसे चंबल रिवर हो गई, क्योंकि मध्य प्रदेश की आज हम लोग बेसिक geography के बारे में पढ़ रहे हैं। फिर आप देखेंगे यमुना हो गई, ठीक है, फिर आप देखेंगे धसान हो गई, सब सब कुछ हम देखेंगे, डोंट वरी। धसान हो गई, फिर आप देखेंगे पार्वती हो गई, पार्वती हो गई, फिर आप देखेंगे पुनासा हो गई, फिर हम देखेंगे काली सिंध, काली सिंध हो गई, कुन हो गई, कुंस, फिर आप देखेंगे बेतवा हो गई, बेतवा हो गई, धसान हो गई, धसान हो गई, फिर आप देखेंगे सोनार हो गई, सोनार, फिर आप देखेंगे बियरमा, बर्मा कोई खास नहीं है इतना, ठीक है। अच्छा, ये जो अमरकंटक है ना, यहां से दो तीन रिवर्स और निकलती है, जिसमें से एक है जोहिला, एक है सोन और एक हो गई नर्मदा। ये भी आपको याद रखना है। तो इस तरह से अमरकंटक के पास से होते हुए, अनूपपुर के पास से होते हुए ये लोग आती हैं, है ना, जोहिला, राइट, नर्मदा हो गई। फिर आप देखेंगे जी नर्मदा हो गई, जोहिला हो गई और सोन हो गई, राइट, सोन हो गई, सोन ऊपर की तरफ जाती है। अब जो मध्य प्रदेश का नीचे का बॉर्डर बनाती है ना, वो हो गई तापी, राइट। ये जो तापी है ये देखने को मिल रही है तापी। तो इस तरह से आपको याद रखना होगा, क्लियर है। ये हम लोगों ने रिवर सिस्टम्स ऑफ मध्य प्रदेश देख लिया। तो अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा guys, basic of Madhya Pradesh, of MP geography, basic of MP geography, ये हम लोगों ने पढ़ा, बस इतना भी अपन को याद करना है, क्लियर है। तो अभी आप लोग मतलब डिमोटिवेट तो नहीं हो रहा है कि इतना सारा पढ़ा दिया, इतना सारा फैक्ट है, कैसे याद करना चाहिए, कैसे नहीं करना चाहिए। देखो मैं आप लोगों से यही कहूंगा कि यार सो मत, सो गए ना तो कभी आगे नहीं बढ़ पाओगे। मेरा हमेशा यही बोलना है कि यार जब तक ना सफल हो, जब तक ना सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम, जब तक ना सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान छोड़कर मत भागो तुम, संघर्ष का मैदान छोड़कर मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो मैं आप लोगों से यही दरख्वास्त करूंगा, विनती करूंगा कि बच्चों थोड़ा सा मोटिवेटेड रहो। देखो एमपी के एग्जाम्स में सबसे बड़ी जो चीज़ है ना वो है फैक्ट्स, फैक्चुअल क्वेश्चंस। मैं अपने बारे में बताता हूँ लाइक कि मैं काफ़ी जगह पे पहले से भी पढ़ा रहा था, अभी मैं यूपीपीसीएस का भी देखता हूँ, करेंट्स लेता हूँ, करंट अफेयर्स।
तो एक चीज जो क्लियर है ना एमपी में, यूपी में, वो यही है कि यूपी में कॉन्सेप्ट्स पे बहुत क्वेश्चंस आ जाते हैं, यूपीपीएससी में कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट्स पे क्वेश्चंस आ जाते हैं, इवन यूपीएससी में कॉन्सेप्ट्स पे क्वेश्चंस आ जाते हैं, लेकिन एमपी में जो है ना फैक्चुअल डिटेल्स पे काफी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगर हम एमपी स्टेट्स के बारे में बात करें, राइट, डायरेक्ट आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा डायरेक्ट। और मोरल डाउन मालूम है कहाँ पर हो जाता है? मोरल डाउन यहाँ पर हो जाता है कि यार ये हो क्या रहा है, मतलब इसको कैसे याद करा जाए। ये एक सबसे बड़ी चीज है कि यार हम मतलब पढ़ते तो बहुत कुछ है लेकिन हमें याद नहीं रहता है। तो याद रखना बहुत बड़ी एक कला है, आर्ट है। और याद करने के लिए बस कुछ नहीं है कि आप लोग थोड़ा सा फन के साथ पढ़ो, पढ़ाई को इंटरेस्टिंग बनाओ, जितना हो सकता है आसानी से पढ़ो, राइट, जितना हो सकता है आसानी से पढ़ो। जैसे आप लोगों ने देखा ना अलख पांडे सर की क्या खास बात है, वो फिजिक्स पढ़ाते थे। अब उन्होंने फिजिक्स पढ़ाया किस तरह से, उन्होंने फिजिक्स पढ़ाया अपने अंदाज में, और उस अंदाज के कारण वो फेमस हो गए। ऐसा नहीं है कि हमें फेमस होना है, फेमस करना ना करना वो आपके हाथ में है। The point what I am explaining here is that कि मैं अपने डेडिकेशन से आप लोगों को याद करवाने की कोशिश इसलिए कर रहा हूं कि मुझे मालूम है कई बच्चे ये पढ़ते हैं और कई बच्चों ने इसको सौ बार भी पढ़ा होगा लेकिन याद नहीं रहता है। तो याद करने का बस एक आसान तरीका है कि आप लोग थोड़ा सा अपने नजरिए को बदलो, नजरिया बदलोगे नज़ारे बदल जाएंगे, सबसे इंपॉर्टेंट है। नज़ारे बदलोगे तो नजरिया बदल जाएगा। पॉइंट समझ रहे हो ना आप लोग? तो अपना जो फ्रेमवर्क है ना अभी याद करने का, पढ़ने का, जिसके कारण आपके कुछ नंबर कम आ रहे थे, तो थोड़ा उस पर ध्यान दीजिए कि हाँ कहाँ पर हमें इंप्रूवमेंट की जरूरत है। अगर आप इंप्रूव करेंगे ऑटोमेटिकली अपने नंबर भी इंप्रूव हो ही जाएंगे। क्लियर है? चलिए यहां पर अगर अपन बात करें न्यूज ऑफ मध्य प्रदेश, अब आप कहेंगे सर ये न्यूज क्या है, तो देखो <laughs> न्यूज कुछ नहीं है, यहाँ पे कोई भी न्यूज पेपर की बात नहीं हो रही है, कोई न्यूज की बात नहीं हो रही। यहाँ पर जो बात हो रही है ना गाइस, वो बात हो रही है news of Madhya Pradesh, that is north east west और साउथ। क्लियर है? अब नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ में अगर अपन देखें नॉर्थ ऑफ मध्य प्रदेश में क्या देखने को मिलता है, तो नॉर्थ में आप देखेंगे northern plains of Ganga and Yamuna. क्या देखने को मिलेगा guys? Northern plains of Ganga and Yamuna, right, northern plains of Ganga and Yamuna, ये नॉर्थ में देखने को मिलेगा। नॉर्दर्न प्लेन्स है, ऑब्वियस सी बात है। प्लेन्स क्या होता है? प्लेन्स मतलब प्लेन क्षेत्र, राइट। पठार क्या होता है? पठार मतलब टेबल लैंड, थोड़ा सा ऊंचा रहता है, राइट। ये हो गया याद। फिर हम लोग प्लेन्स पठार देख लिए, माउंटेन्स तो माउंटेन्स हिमालय पर्वत श्रृंखला है। अब कुछ माउंटेन्स यहाँ पर भी है, उनके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। जैसे पहाड़ी क्षेत्र में आप देखेंगे अपना पचमढ़ी हो गया, राइट। खैर तो नॉर्थ में गंगा यमुना के प्लेन्स हो गए। अब न्यूज में ई से क्या होता है, ईस्टर्न साइड में अगर अपन बात करें, ईस्टर्न साइड में यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर आपको छत्तीसगढ़ प्लेन्स देखने को मिलते हैं।
छत्तीसगढ़ प्लेन्स देखने को मिलते हैं, छत्तीसगढ़ प्लेन्स, राइट। तो एन ई। फिर डब्ल्यू की बात करें तो डब्ल्यू में वेस्ट, तो वेस्ट में आपको क्या देखने को मिलेगा, वेस्ट में अरावली पर्वत श्रृंखलाएं, तो ये इस तरह से देखने को मिल रहा है, तो ये हो गया अरावली, राइट, अरावली पर्वत श्रृंखलाएं। फिर आप नीचे देखेंगे एस, साउथ में, तो साउथ में आप लोग जानते हैं सारे बच्चे कि भाई साउथ में आपको ताप्ती रिवर देखने को मिलती है, राइट। तो मध्य प्रदेश के ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ की बात करिए तो चारों के बारे में हम लोगों ने बेसिक डिसाइड कर लिया कि हाँ भाई नॉर्थ में क्या है, ईस्ट में क्या है, साउथ में क्या है और वेस्ट में क्या है। क्लियर है? चलिए ये भी हम लोगों ने देख लिया। अब हम लोग पहाड़ियों के बारे में बात करते हैं मध्य प्रदेश की। इस पे क्वेश्चन कैसे जाएगा भाई, ईस्ट टू वेस्ट पहाड़ी जमाओ या वेस्ट टू ईस्ट पहाड़ी जमाओ। मैंने थोड़ा गलत बता दिया, वेस्ट टू ईस्ट पहाड़ी जमाओ या फिर ईस्ट टू वेस्ट पहाड़ी बनाओ, जमाओ, बनाओ नहीं जमाओ, बना तो वैसे ही नहीं पाओगे, सारे के सारे पहाड़ी है तो हम लोग काट काट के चोरी कर रहे हैं <coughs> है कि नहीं है, रेत खनन करने के लिए। चलिए तो यहां पर अगर अपन देखते हैं पहाड़ियों के बारे में तो पहाड़ी में आप ऐसे याद कर सकते हो, राग मामा अमर हो गए। अभी थोड़ी देर पहले भी मैंने बताया था, राग मामा अमर हो गए। अब ये कहां पर देखने को मिल रहा है, सतपुड़ा, सतपुड़ा पर्वत श्रृंखलाओं में ये देखने को मिल रहा है, इस तरह से देखने को मिल रहा है ना, ऐसे करके ऐसे करके, ये पता नहीं कैसे हाथ चल रहा है, ऐसे करके, ठीक है, सतपुड़ा, ठीक है। तो रा से हो गया राजपीपला रेंज, यहां पर राजपीपला श्रेणी के पर्वत श्रृंखलाएं, रा, फिर यहां पर हो गया गा, राग, फिर यहां पर देखेंगे सतपुड़ा में ही मां, महाभारत हिल्स तो नहीं है यहाँ पर, कौन सी हिल्स है बताओ यार, महादेव हिल्स है, राइट, महादेव हिल्स, राइट, माँ। फिर माँ से हो गया मैकाल हिल्स और अमर हो गए, तो अमर में आप याद रखना अमरकंटक, क्लियर है। तो यहां पर आप देखेंगे रा से हो गया राज पीपला पहला, दूसरा हम देखें गा से गाविलगढ़, गाविलगढ़, राइट, गाविलगढ़ हो गया। फिर मां से क्या हो गया, मां से हो गया महाभारत, नहीं भाई महाभारत नहीं है, बार बार बोल रहा हूं, महादेव, इसी पे क्या है, पचमढ़ी है, क्लियर है। फिर मां फिर से आ गया that is Maikal, Maikal, right, Maikal पर्वत श्रृंखला, और फिर अमर हो गए तो अमर से हो गया अमरकंटक, ये आपको याद रखना है, क्लियर है। तो राज मामा अमर हो गए, ये हम लोगों ने वेस्ट टू, तो ये वेस्ट है और वेस्ट से लेके ईस्ट की तरफ देखने को मिल रहा है, क्लियर है। तो राग मामा अमर हो गए, रा से हो गया राजपीपला, गा से गाविलगढ़, माँ से हो गया महाकाल, वो सॉरी महादेव, फिर माँ से हो गया मैकाल, फिर अमर से अमरकंटक हो गया। इस तरह से हमने देख लिया। अब देखो जो मैकाल रेंज है ना वो लिंक करता है क्या जी, सतपुड़ा और विंध्य पर्वत श्रृंखलाओं को। तो ये भी हमें याद रखना है कि जो मैकाल रेंज है, यहाँ पर जो मैकाल है, अब ये जो मैकाल है ना ये कनेक्टिविटी बनाता है किन किन के बीच में, तो ये हो गया ऊपर से आप देखेंगे विंध्य पर्वत श्रृंखलाएं, और विंध्य पर्वत श्रृंखलाओं के बाद ये जो नीचे देखने को मिल रहा है मैकाल, राइट। तो ये सतपुड़ा को कनेक्ट करता है, बस इतना आपको याद रखना है, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। I think so कि इसमें कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। अगर हम बात करें जियोलॉजिकली, जियोलॉजिकली तो जो मध्य प्रदेश है ना, it is the part of geologically Madhya Pradesh जो है वो किसका पार्ट है जी? गोंडवाना लैंड का। आप कहेंगे सर ये गोंडवाना लैंड क्या होता है? देखो सबसे पहले अगर अपन बात करें geography की, तो एक समय था जब सारा का सारा सृष्टि, ये सब कुछ जो था ना, सब कुछ ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके पूरा पीटी हो गया, <laughs> ठीक है, सारा का सारा सृष्टि यहां पर आप देखेंगे, सृष्टि कोई लड़की का नाम नहीं है, ठीक है, यहाँ पे सृष्टि मतलब समझ रहे हो ना आप लोग, ठीक है। तो यहां पर आप देखेंगे सब कुछ मिला जुला था, और स्टार्टिंग में क्या बोला जाता था? गोंडवाना लैंड, राइट। तो ये जो नीचे वाला एरिया था इसको गोंडवाना बोल दिया जाता था, जो ऊपर वाला एरिया था उसको लॉरेसिया बोला जाता था, और जब ये सब मिले हुए थे तो इनको पेंजिया कहा जाता था। क्या कहा जाता था? पेंजिया, पेंजिया, राइट। क्या कहा जाता था गाइस? पेंजिया, राइट। तो यहां पर आप देखेंगे नीचे हो गया गोंडवाना, ऊपर हो गया लॉरेसिया, और बीच में हो गया टेथिस सी। क्या हो गया? टेथिस सी। ये जो दिख रहा है ना, ये हो गया टेथिस सी। क्लियर है, समझ रहे हो? तो ये जो लॉरेसिया है ना, ये बन गया यूरेशिया, और यूरोप एक तरफ हो गया, एशिया एक तरफ हो गया, ये आपको याद रखना है, ठीक है। नीचे गोंडवाना लैंड था। अब गोंडवाना लैंड में जो भारत था वो क्या कर रहा था, यहां पर बिल्कुल आराम से मडगास्कर के पास बैठ के मुर्गी की तरह अंडा दे रहा था, बढ़िया तरीके से। एक दिन क्या हुआ, एक दिन कबूतर घुस गया घोंसले में मुर्गी के पास, तो इसने कहा कि चलो हम घूमना चालू करते हैं। तो ये ऊपर की तरफ भागा, कहां भागा? ऊपर की तरफ। तो टेथिस सी को क्रॉस करके ये भागा और जाके डायरेक्ट ये घुस जाता है कहां पर जी? ये डायरेक्ट जाके यहां पर घुस जाता है। यहां पर आप देखेंगे एंटर कर जाता है। अरे बाप रे, चलिए, अरे बाप, यहाँ पे बना नहीं है वो इंडिया का मैप, लेकिन अगर आप इंडिया का मैप देखेंगे ना तो जहां पर हिमालय पर्वत श्रृंखला है ना, ये वहां पर जाके टच हो जाता है, वहां पर जाके डायरेक्ट टकराता है और टच हो जाता है। तो इस एरिया को हम बोलेंगे जी हिमालय का फॉर्मेशन। और ये है नीचे इंडिया, और इंडिया ऊपर जाके इस तरह से यूरेशिया से टकरा जाता है। बस अपन को इतना याद रखना है, बस इतना ही याद रखना है। तो इस पे भी एक बार मतलब चार साल पहले क्वेश्चन आया था कि भाई क्या मध्य प्रदेश गोंडवाना लैंड का पार्ट था? हाँ जी बिल्कुल, मध्य प्रदेश जो था गोंडवाना लैंड का पार्ट था, है, रहेगा, क्योंकि था है भी बोलते हैं, गोंड जनजाति पाई जाती है, और रहेगा भी, मतलब उसको कौन ही हटाएगा। अभी कोई है क्या जो तुमने उठा के ऑस्ट्रेलिया के पास सरका दो, या फिर तुम्हारा मन कर रहा है तुमने आर्कटिक के पास में तुमने एड्रेस प्रूफ भेज के और तुमने वहां सरका दिया, ऐसा नहीं, कहीं बना रहेगा, कोई उसको छेड़ेगा नहीं, ठीक है। तो एमपी जो है गोंडवाना लैंड का पार्ट है, याद रखना है। अब हम लोग थोड़ी सी बेसिक सी बात करते हैं, तो गोंडवाना लैंड का पार्ट है। अच्छा, इसका एरिया कितना है? तो three zero eight two five two square kilometre. तो स्क्वायर किलोमीटर में three zero eight two five two square किलोमीटर, ये हमें याद रखना है। 308252 स्क्वायर किलोमीटर मध्य प्रदेश जो है पार्ट है। अगर हम भारत के टोटल एरिया का परसेंटेज वाइज देखें तो जो मध्य प्रदेश है वो 9.38 परसेंटेज देखने को मिलता है। 9.38 परसेंटेज जो है वो देखने को मिलता है। वो क्या है? मध्य प्रदेश। ये आपको याद रखना है, मध्य प्रदेश जो है 9.38 परसेंटेज देखने को मिलता है। ठीक है, अगर हम लैटिट्यूडनल एक्सपांशन की बात करें, लैटिट्यूड मतलब क्या होता है जी? अक्षांशीय रेखाएं, अक्षांशीय विस्तार, राइट। अक्षांशीय विस्तार की बात करें तो 21 डिग्री 6 मिनट, यहां पर आप देख रहे हैं 21 डिग्री 6 मिनट जो है, राइट, मिनट जो है 6 मिनट इस तरह से देखने को मिलता है। 6 मिनट से लेकर 26 डिग्री 30 मिनट तक देखने को मिलती है। अब आप कहेंगे सर ये क्या है? तो ये एड्रेस प्रूफ है भैया, ये इसका एड्रेस है, ठीक है, <laughs> ये ही इसका एड्रेस है। तो आप देखेंगे 21 डिग्री 6 मिनट, तो ये 21 डिग्री, ये जो लाइन है 21 डिग्री हो गई। फिर ऊपर से आप देखेंगे ये जो है ना, ये हो गई 26 डिग्री 3 मिनट। क्लियर है? तो इस तरह से एक नीचे एक ऊपर ये जो है लाइनिंग देखने को मिल रही है। फिर अगर आप बात करते हैं थोड़ा सा और डेप्थ में आते हैं, यहां पर आप देखेंगे तो एक ये ऐसी लाइन जा रही है और एक जो है वो ऐसी लाइन जा रही है, राइट। अगर आप देखते हैं अक्षांशीय विस्तार के बारे में तो वो तो हमने क्लियर कट कर ही लिया है, लेकिन अगर हम लॉन्गिट्यूडनल एक्सपांशन की बात करें ना तो लॉन्गिट्यूडनल में 74 डिग्री, क्या गाइस, 74 डिग्री 59 मिनट देखने को मिलता है। और वहां से लेके कहां तक, तो 82 डिग्री 66 मिनट देखने को मिलता है, राइट। तो 74 से लेके 82। अब आप कहेंगे कि सर ये लॉन्गिट्यूडनल लाइन को लॉन्गिट्यूडनल क्यों कहते हैं <coughs> और लैटिट्यूडनल को लैटिट्यूडनल क्यों बोलते हैं? देखो लॉन्गिट्यूडनल मतलब लंबी लंबी लाइन है, है ना, और लैटिट्यूडनल मतलब आड़ी लाइन है, लेटी हुई लाइन है। तो लेटी हुई लाइनें आड़ी लाइनें होती है। जैसे कि अगर आप देखें तो ये हो गई लैटिट्यूडनल लाइन, इस तरह से ये लेटी हुई लाइन है, लेटी हुई है। लेकिन लॉन्गिट्यूडनल लाइन क्या होती है, लंबी है, राइट। तो यहां पर आप देखेंगे इस तरह से लॉन्गिट्यूडनल लाइन्स है, तो इनको हिंदी में बोला जाता है देशांतर रेखाएं, राइट। एक हो गया लॉन्गिट्यूडनल और एक हो गया देशांतर, राइट। इस तरह से आप देख लेना अक्षांतर और देशांतर। अब देखिए 74 डिग्री 5 59 मिनट कहां पर देखने को मिल रहा है, तो 74 डिग्री अगर आप देख रहे हैं ना तो ये देखने को मिल रहा है 74 डिग्री और ये टच होता हुआ चला जा रहा है, है ना, यहां पर। तो 74 डिग्री 59 मिनट ये हो गया याद। फिर आप देखें ये वेस्टर्न साइड हो गया। अब ईस्टर्न साइड की बात करें, यहां पर आपको देखने को मिलेगा 82 डिग्री 66 मिनट, ये आपको याद रखना है गाइस, क्लियर है। तो ये भी आपको याद हो गया। यहां पर आपने देख लिया जियोलॉजिकली मध्य प्रदेश जो है गोंडवाना लैंड का पार्ट है, और हम लोगों ने अभी हाल ही में देखा अक्षांतर रेखाएं जिनको लैटिट्यूडनल बोलते हैं। लैटिट्यूडनल के बाद हम लोगों ने लॉन्गिट्यूडनल देख लिया। अब आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि जो लैटिट्यूडनल लाइन है, मतलब अगर हम ऊपर से लेकर यहां से लेकर नीचे तक जाते हैं, यहां से लेकर गाड़ी चला के नीचे तक जाते हैं, तो ये कितने किलोमीटर का है? तो यहां पर आप देखेंगे गाइस कितने किलोमीटर का है। यहां पर ये जो है ये है तकरीबन आपका 605 किलोमीटर का, राइट। ये है 605 किलोमीटर का। और अगर हम विड्थ की बात करें, इस तरह से विड्थ की बात करें तो ये विड्थ में कैसे देखने को मिल रहा है, तो ये जो विड्थ है यहां से लेकर यहां तक का, तो ये आपको देखने को मिलेगा क्या जी, 870 किलोमीटर का। ये आपको याद रखना है, 870 किलोमीटर का। तो इस तरह से 605 किलोमीटर अगर तुम्हें जाना है तो तुम लोग देख लो अपने हिसाब से। देखो मैं तो लॉन्ग ड्राइव पसंद करता हूं, तो मैं लॉन्ग ड्राइव के लिए जी थोड़ा सा निकल लूंगा लेटी हुई लाइनों को देखते हुए, नहीं लेटी हुई नहीं, लॉन्गिट्यूडनल लाइंस, तो इधर की लाइन उधर की लाइन, इस तरह से अपन लोगों ने ईस्ट टू वेस्ट ही आएंगे, ठीक है। और 605 किलोमीटर नॉर्थ टू साउथ, ये आपको याद रखना है। I hope this is clear to you, it's very easy, it's very easy, very easy, ठीक है। लेकिन इस पे क्वेश्चंस आ जाता है, अभी आप लोग क्लास ले रहे हैं इसलिए आप लोगों को लग रहा होगा कि इतना आसान है, लेकिन जब क्वेश्चन आ जाते हैं तो तोते उड़ जाते हैं। तोते नहीं उड़ाना है हमें, एग्जाम को उड़ा देना है, एग्जाम के साथ खेलना है। तोतों के साथ खेलोगे तो तोते तोते उड़ा देंगे, भूल जाएंगे, दिमाग खराब हो जाएगा, फिर आओगे कि अरे यार ये तो मेरे को आता था, दो क्वेश्चन के चलते मेरा इस बार का प्रीलिम्स क्लियर नहीं हुआ। ये, ये जो चीजें होती हैं बेसिक होती हैं, सबको याद भी रहती है, लेकिन मैं आपको फिर से याद करवाने की कोशिश कर रहा हूँ। क्लियर है? अगर हम बात करें इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन की, I S D line, जिसको इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन लाइन बोलते हैं, तो ये भी पास होती है। और ये कहां से पास होती है? एक जिले को टच करके जाती है इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन, इस तरह से ऐसे जाती है। और वो कौन सा जिला है? वो है सिंगरौली। क्या है गाइस उस जिले का नाम? सिंगरौली। तो एकमात्र जिला है, एकमात्र डिस्ट्रिक्ट है जहां से इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन जो है वो पास होके जाती है। अगर हम बात करें ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की और इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन की, they do not cross each other in any part of Madhya Pradesh. जैसे अगर आप देखते हैं ये जो लाइन दिख रही है, राइट, अब ये जो है ना कहीं ना कहीं मतलब इस तरह से कहीं पर भी मध्य प्रदेश में तो टच नहीं ही होता है, बस इतना याद रखना, मध्य प्रदेश में टच नहीं होता है। जैसे कि आप देख रहे हैं ना कि ऊपर से लेकर नीचे तक इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन है और फिर ये ऐसे जा रही है, तो ये कहीं पर टच नहीं होता है, मतलब मध्य प्रदेश के अंदर कहीं पर टच नहीं होता है, ये अपन को याद रखना है। क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है कि Tropic of Cancer and Indian Standard Meridian cross at, at Singrauli, right, आपसे ये पूछा जा सकता है। लेकिन आपको ये याद रखना है कि भैया ये टच नहीं होता है, it don't, मतलब वो क्रॉस होता ही नहीं है, डोंट क्रॉस एट सिंगरौली, ये आपको याद रखना है। क्लियर है? तो ये आपको याद हो गया। अब देखिए बच्चों, आप लोगों से कई बार ये क्वेश्चन भी पूछा गया है कि भाई ये बताओ कि इंडिया <laughs> इंडिया के कौन-कौन से स्टेट्स हैं जो सलाम करते हैं किसको जी, किसको, किसको, इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन लाइन को। तो यहां पर आप देख रहे हैं इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन लाइन को कौन-कौन से स्टेट्स हैं जो कि सलाम करते हैं, तो वो कौन से स्टेट्स हैं यहां पर आप देखेंगे कौन-कौन से स्टेट्स हैं। इसके लिए मौका चाहिए, क्या चाहिए? मौका चाहिए। तो मौका से आपको याद हो जाएंगे सारे के सारे जिले, नहीं सारे के सारे स्टेट्स। क्लियर है? सारे के सारे स्टेट्स। तो यहां पर आप देखेंगे मौका। अब आप कहेंगे सर ये मौका क्या है, कौन से मौके की बात कर रहे हो, हमें तो कोई मौका मिल ही नहीं रहा है, पीएससी हमें बुला ही नहीं रहा है, ठीक है, एग्जाम निकल नहीं रहा है, राइट। लेकिन मौका मिलेगा। देखो भाई, मौका में एम ओ you सी ए ऐसे करके याद रखो। अब एम से क्या हो गया गाइस? एम से याद रखना मध्य प्रदेश, ओ से क्या हो गया उड़ीसा, राइट, ओ के बाद यू से क्या हो गया उत्तर प्रदेश, सी से क्या हो गया छत्तीसगढ़, राइट, और ए से क्या हो गया आपका आंध्र प्रदेश, राइट। यहां पर आप देखिए ए से हो गया ये आंध्र प्रदेश, क्लियर है, राइट, ये हो गया आपका आंध्र प्रदेश। फिर फिर से कलर ले लो भैया, ये पता नहीं क्यों नहीं देना चाह रहा है, राइट, ये हो गया आपका आंध्र प्रदेश। फिर यहां पर आप देखेंगे ये हो गया उड़ीसा, यहां पर आप देखेंगे छत्तीसगढ़, ये हो गया आपका मध्य प्रदेश, और यहां पर आ गया आपका उत्तर प्रदेश। ये देखिए आप सारे के सारे पांचों के पांचों स्टेट सीधी लाइन से टच होते हैं। क्लियर है? तो 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट, 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा। क्लियर है? तो यहां पर आपको याद रखना इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन लाइन जो है सीधी सीधी आती है, सीधी सीधी आती है और सीधा सीधा याद कर लो। क्लियर है? चलिए, तो ये हम लोगों ने क्या पढ़ लिया गाइस, ये हम लोगों ने देख लिया सारे के सारे स्टेट्स जो कि इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन लाइन को टच करते हैं, इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन लाइन को जो है ना बिल्कुल सलाम करके जाते हैं। चलिए ये भी क्लियर हो गया है ना। अब हम लोग बात करें मध्य प्रदेश की, तो ये दूसरे नंबर का लार्जेस्ट स्टेट है। अब पहले नंबर का लार्जेस्ट स्टेट कौन सा है? ठीक है, उत्तर प्रदेश है पक्का, महाराष्ट्र, बताओ जरा, तुम लोग बताओ जरा कि मध्य प्रदेश दूसरे नंबर का लार्जेस्ट स्टेट है area wise, and you know very well nine point how much, nine point three eight percent. फिर से फिर से क्लियर करो, नोट्स को देखो, फिर से घुमा के देखो, तुम लोगों ने ये नोट्स बना रखे हैं, ठीक है। तो याद रखना है जी, ये जो है सेकंड लार्जेस्ट स्टेट है, उसके अलावा 9.38 परसेंटेज जो है वो कवर करता है। और फर्स्ट में कौन सा है, ना ही उत्तर प्रदेश है ना ही महाराष्ट्र है। मैं आपको कंफ्यूज करने के लिए बोल रहा था, कंफ्यूज नहीं होना है, कंफ्यूज कर देना है कि सांस कहां से ले और पेपर कैसे निकालें। तो राजस्थान जो है वो पहला एरिया, एरिया वाइज पहला स्टेट, ठीक है। तो याद रखना है पहला क्या होगा राजस्थान, उसके बाद दूसरा नंबर आता है हमारे मध्य प्रदेश का। आने वाले समय में मैं मामा से बोलूंगा, आप लोग भी बोलना कि पाकिस्तान को तुम खरीद लो या फिर पाकिस्तान को अपने पास ले आओ, ठीक है, तो वो फर्स्ट हो जाएगा अपना मध्य प्रदेश, ठीक है। <laughs> जितने लोग हैं वो लाइक कर देना, जितने लोगों को नहीं समझ में आया, नहीं पसंद आया, वो डिसलाइक कर देना, क्लियर है। लेकिन पाकिस्तान को अपन खरीद ही लेंगे एक समय बाद, राइट। चलिए, तो राजस्थान हो गया, दूसरा हो गया मध्य प्रदेश, तीसरा क्या हो गया महाराष्ट्र, चौथा हो गया उत्तर प्रदेश और पांचवा हो गया गुजरात। तो याद रखना है उत्तर प्रदेश जनसंख्या सबसे ज्यादा है, राइट। बिहार में भी जनसंख्या मध्य प्रदेश से ज्यादा है, इवन बंगाल में भी है, लेकिन एरिया वाइज मध्य प्रदेश दूसरे नंबर पर है, एरिया वाइज राजस्थान पहले नंबर पर है, तीसरे नंबर पर महाराष्ट्र है, चौथे नंबर पर उत्तर प्रदेश है और पांचवें नंबर पर गुजरात है। ये आपको याद रखना है। कोई डाउट यहां पर? कोई डाउट हो तो बताइए भाई, बताइए, नो डाउट्स, राइट। तो यहां पर हम लोगों ने इसके बारे में देखा। अब देखिए इसको याद कैसे करना है, तो वही राज मामा यूजी ऐसे करके कुछ भी करके ट्रिक बता के याद कर सकते हो। लेकिन भौगोलिक स्थिति में अगर अपन देखते हैं तो मध्य प्रदेश जो है यहाँ पर दूसरे नंबर पर देखने को मिलता है, 9.38% जो है इसका क्षेत्रफल है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। मध्य प्रदेश पांचवा लार्जेस्ट स्टेट है बाय दी पॉपुलेशन, तो फिफ्थ लार्जेस्ट स्टेट बाय पॉपुलेशन, ये आपको याद रखना है, fifth largest state by population, clear है। अब आपको कैसे याद रखना है भैया पॉपुलेशन वाइज, तो कौन-कौन से और स्टेट हैं जो मध्य प्रदेश के ऊपर है, जो मध्य प्रदेश के ऊपर है पॉपुलेशन वाइज। तो सबसे पहले <laughs> आप लोग जानते हैं, एवरीवन नोज अबाउट इट, इसके बारे में क्या ही बोले, तो उत्तर प्रदेश क्या है, उत्तर प्रदेश पहले नंबर पे। उत्तर प्रदेश के बाद सेकंड नंबर जो पॉपुलेशन में है वो है महाराष्ट्र, बिहार नहीं है, महाराष्ट्र है दूसरे नंबर पर, एरिया भी बड़ा है महाराष्ट्र का, ठीक है। तो महाराष्ट्र हो गया। तीसरा कौन सा है जी, बिहार। चौथा कौन सा है जी, बंगाल, और पांचवा है मध्य प्रदेश। देखो कई बच्चों को ये लग रहा होगा सर ये तो हमें मालूम है, इट्स वेरी इजी, लेकिन मैं तुम लोगों को यही समझाना चाह रहा हूँ बच्चों कि ये इजी लग रहा है लेकिन होता नहीं है, कंफ्यूज नहीं होना है तुमको, समझ रहे हैं ना, कंफ्यूज नहीं होना है, कंफ्यूज नहीं होना है, क्लियर है। तो यहां पर आप देखेंगे उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, वेस्ट बंगाल और मध्य प्रदेश। अब इसको कैसे याद रखना है, उत्तर में माँ, मतलब ऐसे करके याद रख लो कि उत्तर में माँ बीवी मध्य में। <laughs> ट्रिक क्या है, उत्तर में माँ बीवी मध्य में, उत्तर में माँ बीवी कहां पर, मध्य में। तो उत्तर में माँ, तो उत्तर ऐसे याद रख लो कि उत्तर में माँ है, उत्तर मतलब नॉर्थ में माँ, उत्तर में, और बी, बी जो है वो कहां पर है, मध्य में, राइट। तो उत्तर से उत्तर प्रदेश, मां से क्या हो गया महाराष्ट्र, मां से क्या हो गया महाराष्ट्र, ठीक है। बी से क्या हो गया अपना, बी से हो गया, बी से अभी बताया बिहार, और बी आई से मतलब बिहार हो गया, और बी से हो गया बंगाल, ठीक है। फिर मध्य में क्या हो गया, मध्य प्रदेश, क्लियर है, मध्य प्रदेश। तो इस तरह से हम लोगों ने पांचों के पांचों स्टेट्स जो है वो हम लोगों ने देखे, ठीक है। तो पांचों के पांचों स्टेट्स हमने देखे, क्लियर है, ठीक है। तो ये आपको बस याद रखना है जी, उत्तर में माँ, बीवी जो है मध्य में है। फिर हम बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं इंटरनेशनल बाउंड्रीज के बारे में। तो देखो मध्य प्रदेश जो है ना वो क्या इंटरनेशनल बाउंड्रीज टच करती है? क्या आप लोग मध्य प्रदेश के थ्रू डायरेक्ट शिप से अमेरिका जा सकते हैं?
मध्य प्रदेश से डायरेक्ट शिप जा रही है अमेरिका या नहीं जा रही है? क्या आपका मन बन रहा है अंटार्कटिक जाने का? पानी में डायरेक्ट नहीं जा सकते। याद रखना, मध्य प्रदेश बिल्कुल मध्य में है, बिल्कुल दिल की तरह सुरक्षित है, बिल्कुल बीच में है। कोई तालिबानी भी आएगा तो यहाँ तक आते आते उसके बारह बज जाएंगे, <laughs> ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि यहाँ पर डायरेक्ट अटैक नहीं हो सकता है। मध्य प्रदेश जो है इंटरनेशनल बाउंड्री कोई भी किसी भी तरीके की शेयर नहीं करता। देखो मेरा सा और सा में प्रॉब्लम है, इसलिए टेंशन मत लो, हंसना हो तो हंस लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट याद करो, ठीक है। तो इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर नहीं करता, तो याद रखना है मध्य प्रदेश कौन कौन से स्टेट से बाउंड्री शेयर करता है। तो आप देखेंगे उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, गुजरात, राइट, राजस्थान, गुजरात और छत्तीसगढ़, इस तरह से अपन लोग याद कर सकते हैं। तो पांच स्टेट से इंटरनेशनल बाउंड्री जो है ये शेयर करता नहीं है, मतलब वो सॉरी पांच स्टेट से बाउंड्री टच करता है, लेकिन इंटरनेशनल जैसे अगर आप देखते हैं राजस्थान हो गया तो वो international boundary is like Pakistan से थोड़ा टच कर लेता है। महाराष्ट्र जो है वो बॉर्डर है, यहाँ पर आप देखेंगे इंटरनेशनल बाउंड्री में कई सारे नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स जो म्यांमार से, बांग्लादेश से टच करते हैं, राइट। तो इस तरह से अपन को याद करना होगा। अब देखिए मध्य प्रदेश लैंडलॉक है तो वो किससे बाउंड्री टच करता है, तो पांच स्टेट से। तो वही आपको बताया मैंने, पहला हो गया महाराष्ट्र, दूसरा क्या हो गया जी उत्तर प्रदेश, तीसरा क्या हो गया छत्तीसगढ़, चौथा क्या हो गया गुजरात, और पांचवा हो गया राजस्थान। पांचवा क्या हो गया गाइस राजस्थान। इस तरह से आप लोगों को याद करना होगा। इसमें कोई भी डाउट हो तो बताइए, if you have any doubt please try to tell me. देखो नोट्स बनाओ आप लोग, मैं आप लोगों से यही विनती करूंगा गाइस, मैं पढ़ा रहा हूँ, चिल्ला रहा हूँ, आप लोगों को टिप्स दे रहा हूँ, ट्रिक्स दे रहा हूँ। लग रहा होगा कि अरे इनका तो ये काम ही है, यूट्यूब पे हैं, चिल्ला रहे हैं, कुछ नहीं होता, लेकिन इसमें बहुत मेहनत होती है। देखो पीडब्ल्यू की एक पॉलिसी है, आप लोगों को बता देता हूँ, पीडब्ल्यू की एक बहुत बड़ी पॉलिसी है। अलख पांडे सर डायरेक्ट बोलते हैं, जो भी टीचर लाइक सब्सक्राइब कमेंट और इस तरीके की बातें करेगा ना वो आउट, ठीक है। उनका ये कहना है कि पीडब्ल्यू इज एन इमोशन, हम लोग जो है काम करेंगे अपने कंटेंट पर, अपने पढ़ाने के लेवल पर, अपने पढ़ाने की स्किल्स पर। बच्चा खुद अच्छा लगेगा तो वो उसको प्रमोट करेगा, नहीं तो नहीं करेगा, डिसलाइक कर देगा। तो देखो ये जो चीज़ें फ्री में आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जा रही है ना, जो यूट्यूब पे जा रही हैं, तो इनको हल्के में मत लो यार, ये गाइडेंस है, राइट। आप लोग जानते हैं कि आप लोग किताबों से कितनी बार पढ़ रहे थे और कितना ही याद रह गया, लेकिन अभी आपने एक घंटे डेढ़ घंटे की क्लास को देख लिया और इसी क्लास को अगर आप तीन चार बार और देख लेंगे तो आपको सब कुछ याद हो जाएगा, चुटकियों में याद हो जाएगा। पूरा mp geography जो है मैं आप लोगों को चार से पांच क्लास में खत्म करके दूंगा। इवन सबसे आखिरी में हम लोग काफी सारे mp geography के क्वेश्चंस भी लगाएंगे।
सारे के सारे क्वेश्चंस। इवन आने वाले समय में क्वेश्चन की एक सीरीज भी आएगी, ठीक है, जो पेड बैच पे भी शायद हो सकती है, I don't know, लेकिन क्वेश्चन की सीरीज जो है हम लोग लगाने वाले हैं, जिसमें एमपी से जुड़े हुए सारे के सारे प्रश्न, क्वेश्चन ही क्वेश्चन, क्वेश्चन ही क्वेश्चन जो है हम लोग शायद सैटरडे को लाइव जाएंगे और लाइव में तकरीबन चार घंटे की क्लास रहेगी और चार घंटे हम लोग सिर्फ क्वेश्चन पे डिस्कशन करेंगे। Is this very much clear guys? ठीक है, अगर हम लोगों ने ये कर दिया हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा। जितने क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर पूछे गए हैं, जितने क्वेश्चन mp geography से पूछे गए हैं, वो सारे के सारे क्वेश्चंस जो है हम लोग सॉल्व करेंगे। Is this very much clear? तो इसीलिए आप लोग बने रहिएगा, हम लोग हर डे डिस्कशन करेंगे। देखो ये जो क्लास है ना, इसको मोनोलोग मत समझो, हालांकि अभी चूंकि रिकॉर्डेड है तो आपको मोनोलोग लग रहा होगा, लेकिन आप जो भी पढ़ रहे हो, जो भी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, सारी की सारी चीजों को आप लोग क्या करिए, आप लोग प्लीज पन्ने पे लिखिए, आप लोग नोट्स बनाइए। देखो मैं भी नोट्स बनाता हूँ आप लोगों के लिए, मैं डिजिटल नोट्स लेकर आता हूँ ताकि आप लोग इन सब चीजों को याद कर सकें। मैंने आर्ट एंड कल्चर की भी काफी सारी क्लासेस ली हैं, आपने नहीं देखी है, ऑब्वियस सी बात है, आप लोगों को सब याद रहता है, आपकी मर्जी है क्योंकि एग्जाम है आपका। But the point what I am explaining is that कि उसको एक बार देख के देखो, आपको सब कुछ याद हो जाएगा। क्लियर है? मेरा पढ़ाने का तरीका ऐसा है कि मैं कोशिश ये करता हूँ कि आप लोगों तक सारी की सारी जो डिलीवरी दी जा रही है, जो कॉन्सेप्ट्स दिए जा रहे हैं, जो भी मतलब फैक्ट्स दिए जा रहे हैं ना, वो आप लोग याद करें। याद करना इंपॉर्टेंट है। पढ़ा तो कोई भी देगा, यहाँ पर चार मैप हैं, यहाँ पे बिल्कुल अरे बेटा ये ये है, ये ये है, ये ये है, ऐसे करके तो सबको ही पढ़ा देंगे, लेकिन बात ये ना कि याद करना है, याद करना ही इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं, हम, हम लोग नेचुरल बाउंड्रीज की बात करते हैं। देखो अब नेचुरल बाउंड्रीज में अगर आप देखें मध्य प्रदेश में नेचुरल मतलब नेचुरली जो है तो चंबल जो है ऊपर है, चंबल जो है वो सबसे ऊपर है। क्लियर है? फिर अगर आप देखते हैं तापी जो है साउथ में है, तो ये तापी बैतूल से निकलती है, ये हो गई तापी, ये साउथ में है, सबसे ऊपर चंबल है, सबसे नीचे तापी है। फिर जो मैकाल और कैमूर जो है वो ईस्ट में है, तो मैकाल पर्वत और कैमूर पर्वत, यहां पर आप देखेंगे मैकाल और कैमूर, राइट। तो मैकाल और कैमूर, ये जो आपको देखने को मिल रहा है मैकाल पर्वत श्रृंखलाएं और कैमूर, ये कहां पर ईस्ट में देखने को मिल रहा है। और वेस्ट में अगर आप देखते हैं तो यहां पर आपको देखने को मिल जाता है अरावली। तो ये हो गई नेचुरल बाउंड्रीज, राइट। तो ये नेचुरल बाउंड्री है मध्य प्रदेश की, जिस तरह से आप लोग संरक्षण, संरक्षित हैं, अपने एक तरफ में माताजी, एक तरफ पिताजी, एक तरफ में आपकी बहन या भाई सिबलिंग्स हो गए, और एक तरफ में आपके टीचर, हमारे जैसे गरीब लोग, ठीक है, या फिर भाई जैसे, मतलब जो भी है, राइट। तो इसी तरह से मध्य प्रदेश भी संरक्षित है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ चारों तरफ से नेचुरल बाउंड्रीज से। और आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं थ्री मार्कर में कि भाई what are the natural boundaries of Madhya Pradesh, what are the natural boundaries of Madhya Pradesh, right. चलिए ये आप लोगों ने देख लिया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं गाइस, नेचुरल बाउंड्रीज तो हम लोगों ने देख ही लिया है, आगे बढ़ते हैं। Now we talk about the state sharing border with Madhya Pradesh. कौन कौन से स्टेट्स हैं जो बॉर्डर शेयर करते हैं? देखो नॉर्थ में उत्तर प्रदेश है, छत्तीसगढ़ ईस्ट में है, जैसे कि अगर आप मैप को देखते हैं तो नॉर्थ में यूपी है, छत्तीसगढ़ ईस्ट में हो गया आपका। फिर आप देखेंगे महाराष्ट्र जो है साउथ में है। फिर आप देखेंगे गुजरात जो है ये आपको देखने को मिलेगा वेस्ट में, और राजस्थान जो है वो आपको देखने को मिलेगा नॉर्थ वेस्ट में, नॉर्थ वेस्ट में। क्लियर है? तो ये आपको याद रखना है। ये जो मैंने दिखाया आपको मध्य प्रदेश के साथ कई सारी सीमाएं जो है साझा करने वाले राज्य हैं, ये हम लोगों ने इसके बारे में पढ़ा, पढ़ा कि नहीं पढ़ा, राइट। तो ये जो टॉपिक है ना, कौन-कौन से स्टेट्स हैं, कौन-कौन सी सीमाएं हैं जो कि टच करती हैं मध्य प्रदेश से, इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। आज की क्लास में जितना हो सकता था, जितना दम से पढ़ना चाहिए था, वो सारे के सारे टॉपिक्स को हम लोगों ने क्लियर करने की, कवर करने की कोशिश करी। I hope this is clear to all guys और नॉट, बताइए। If you have any doubt, any doubt comment box में डालिए। समझ में आता है, समझ में आया हो, मेरा पढ़ाना, मेरे एफर्ट्स आपको अच्छे लगे हो, तो उसके लिए भी मैं आप लोगों से विनती करूंगा कि भाई अपने दोस्तों तक पहुंचाओ, क्योंकि एक अलग तरह से अलग मुहिम पे हम बात कर रहे हैं। इन सब पे ट्रिक्स बनाना बहुत मुश्किल काम होता है, ताकि आप लोगों को याद करवाए। देखो हमें तो सब याद है, हम तो टीचर हैं, हम तो फैकल्टी हैं, राइट, हम तो काफ़ी सालों से पढ़ा रहे हैं, हम भी इंटरव्यू दे रखे हैं, हम भी मेंस लिख रखे हैं, तो हमें सब याद है। इट्स ऑल अबाउट कि भाई हमें याद है, लेकिन हम आपके लिए आसान कर रहे हैं, तो आपके लिए चूंकि हम आसान कर रहे हैं तो आप थोड़ा सा उस पर ध्यान दीजिए। क्लियर है? चलिए थोड़ा सा और हम लोग देख लेते हैं, पाँच दस मिनट और पढ़ लेते हैं, बात कर लेते हैं जब स्लाइड खुली गई है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कई सारे जिले हैं मध्य प्रदेश के जो बॉर्डर शेयर करते हैं किससे जी, उत्तर प्रदेश से। ठीक है, अब आप लोग देखेंगे कौन कौन से जिले हैं, तो एक हो गया मुरैना, दूसरा हो गया भिंड, तीसरा हो गया दतिया, चौथा हो गया शिवपुरी, इस तरह से अशोकनगर, सागर, टीकमगढ़, फिर निवाड़ी, छतरपुर, पन्ना, सतना, रीवा, सीधी नहीं है इसलिए हरे में लिखा हुआ है नॉट सीधी, और सबसे आखिरी में सिंगरौली। क्लियर है? <laughs> ये हम लोगों ने देख लिया। ठीक है, तो अब आपको याद करना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज मालूम है क्या है, कई सारे जिले, जैसे यूपी को अगर आप खोलते हैं ना यहाँ पर, तो यूपी में आप देखिए ये जो ऊपर का एरिया है, ये जो एरिया है, क्लियर है, जैसे आप देखेंगे ये जो एरिया है, ठीक है, मुरैना के पास से, ये मुरैना के पास से, तो मुरैना से स्टार्ट करो, मुरैना, फिर हो गया भिंड, फिर आप देखेंगे दतिया, फिर आप देखेंगे शिवपुरी, फिर आप देखेंगे अशोकनगर, फिर आप देखेंगे सागर, फिर आप देखेंगे निवाड़ी, निवाड़ी हो गया, फिर आप देखेंगे टीकमगढ़, फिर आप देखेंगे छतरपुर, फिर आप देखेंगे पन्ना, फिर आप देखेंगे सतना, फिर आप देखेंगे रीवा, फिर आप देखेंगे सीधी। अब सीधी क्या है, नहीं है, तो सीधी नहीं है तो ये आप याद रखना है, सीधी नहीं है। फिर आप देखेंगे सिंगरौली। क्लियर है? तो इस तरह से आपने क्या देखे, कई सारे जिले देखे, कई सारे जिले देखे जो उत्तर प्रदेश से टच हो रहा है। देखो मैंने आप लोगों को मैप में बता दिया कि भाई कौन कौन से जिले हैं जो यूपी से टच हो रहे हैं। अब देखो याद नहीं रहता ना, दिक्कत मालूम है क्या है, तुम लोगों को याद नहीं रहता। तो अभी हम लोग मोदी जी के नाम पे, मोदी जी के नाम पे नहीं, मोहन भागवत जी के नाम पे आरएसएस के थ्रू बर्थडे बनवाते हैं। तो आरएसएस की एक गाइस खास बात है, आरएसएस द्वारा, आरएसएस द्वारा, याद रखना मेरे साथ बोलो सब लोग, आरएसएस द्वारा, आरएसएस द्वारा, राइट, आरएसएस द्वारा मास लेवल का बर्थडे, मास लेवल का बर्थडे जो है वो किसके द्वारा, मतलब कहां पर करवाया गया? एनटीपीसी में करवाया गया, नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन में करवाया गया। क्या गाइस? आरएसएस द्वारा मास लेवल का बर्थडे एनटीपीसी में करवाया गया। अब आप देखो याद कैसे रखोगे, आप कहोगे कि ये सर क्या है, आरएसएस की बात हो रही है, मास लेवल के बर्थडे की बात हो रही है और एनटीपीसी के द्वारा करवाया जा रहा है, कैसे याद करें हमें, मतलब कुछ समझ में नहीं आ रहा है, आप बताना क्या चाहना है। देखिए सब समझ में आ जाएगा। आरएसएस में आर का मतलब होता है आपका, आर का मतलब क्या होगा यहाँ पर, आर से देखो सबसे पहले यहाँ पर पेन ले लेता हूं हरे रंग का, तो यहां पर आप देखेंगे आर जो है वो है रीवा। अब एस एस, तो एस में क्या हो जाएगा, आर हो गया ये रीवा, ठीक है। फिर हम लोग बात करें एस की, तो एस एस, तो एस से हो गया आपका सतना, क्या हो गया गाइस, सतना, रीवा हो गया, रीवा सतना। फिर एस एस, फिर एस से क्या हो गया जी, सिंगरौली, सिंगरौली, राइट, सिंगरौली हो गया, रीवा सतना सिंगरौली हो गया आरएसएस द्वारा मास लेवल। तो एम से क्या हो गया गाइस, देखिए एम से क्या हो जाएगा, आप देखेंगे मुरैना, मुरैना, ये आपको याद रखना है मुरैना। एम ए, ए से आप क्या देखेंगे, ए से हो गया आपका अशोकनगर, अशोकनगर, राइट, अशोकनगर याद रखना है। M A double S, S से क्या हो जाएगा जी, फिर से एम ए डबल एस फिर से आ गया, तो एस से याद रखना है शिवपुरी, क्या हो गया गाइस, शिवपुरी। और शिवपुरी के अलावा एक और जिला है वो है सागर। अब देखो तुम्हें बार बार इस तरह से पढ़ना पड़ेगा, ये तो बेसिक सा मैप है, मतलब हर बच्चे को मालूम होता है कि भाई सागर कहाँ है, सतना कहाँ है, रीवा कहाँ है। अब ये तो नहीं करोगे ना कि भाई सतना जो है वो तुम साउथ में यहाँ पे बड़वानी के पास में चिपका दी, अगर ये भी याद नहीं है तो भाई बहुत बड़ी दिक्कत है, मतलब गड़बड़ है, ठीक है। तो जैसे बी है तो बी से बड़वानी याद रहेगा ना। अब बड़वानी कहाँ पर है जी, ये नीचे वाले एरिया में है ना। अब बी का आप, मुझे नहीं लगता कि कोई भी बच्चा इतना बड़ा वाला है कि भाई उसको मतलब बी से कुछ और भी याद रख ले, राइट। यहाँ पे जैसे आप देख रहे हैं ना, छतरपुर हो गया, पन्ना हो गया, सिंगरौली, मतलब ऐसे करके आपको याद रखना है, क्लियर है। तो एम ए डबल एस भी देख लिया हम लोगों ने। फिर B D, right, B D देखेंगे, बी डी, तो बी डी, बी से क्या हो गया भिंड, और डी से क्या हो गया दतिया। बर्थडे बनवाया तो बी डी ये याद हो गया बर्थडे, ठीक है। कहां पे बनाया, एनटीपीसी, तो एन से क्या हो गया निवाड़ी, निवाड़ी, ठीक है। टी से क्या हो गया जी, टी से आपको याद रखना है गाइस, टी से आपको यहां पर देखने को मिल रहा है टीकमगढ़, ये देखिए टीकमगढ़। एन टी पी से क्या हो गया, पी से हो गया पन्ना, और सी से क्या हो गया गाइस, सी से हो गया छतरपुर। तो ये आप देख लीजिए आरएसएस द्वारा मास लेवल का बर्थडे जो है एनटीपीसी के द्वारा बनवाया गया, और इस ट्रिक से आप लोगों ने सारे के सारे जिले जो थे वो याद कर लिए। हुआ कि नहीं हुआ याद? देखो मेरा वही बोल रहा हूं, बार बार फोकस ये रहता है कि याद कैसे करवाना है, राइट। इन पे हम लोग धीरे धीरे करके एक टेन मिनट की एक सीरीज भी लेकर आएंगे। उस सीरीज में मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग कमाल कर आएंगे, और वो सीरीज के थ्रू काफी ज्यादा हेल्प होने वाली है। उस पर मुझे ऐसा लगता है कि क्वेश्चन आ सकते हैं और आने की संभावनाएं भी हैं। क्लियर है? तो ये हम लोगों ने क्या देखे जी, उत्तर प्रदेश के साथ जो सीमा साझा करने वाले मध्य प्रदेश के जिले हैं, तकरीबन यहां पर आप देख रहे हैं तेरह जिले हैं। और एक और चीज जो याद रखना है आपको, हाल ही में यहाँ पे तेरह जरूर लिखा है लेकिन चौदह हो चुके हैं, और चौदहवां जो जिला है वो है मऊगंज। कौन सा है जी? मऊगंज, पक्का मऊगंज है। हाँ जी, रीवा से अलग होके बना है ना, कौन सा है बताओ यार? रीवा से अलग होके हाल ही में तो बना है, अभी मैंने स्टार्टिंग में बताया था। कौन सा है? देखो सतना से मैहर बना है, पांडुरना नीचे बना हुआ है, निवाड़ी बन गया, वो मऊगंज है। क्लियर है? तो इस तरह से आप लोग ध्यान रखेंगे तो आपको सारा का सारा याद भी हो जाएगा। क्लियर है? चलिए ये भी आपको याद हो गया। अब देखिए उत्तर प्रदेश के भी कई सारे जिले हैं, यूपी के भी, और यूपी के कई सारे जिले जैसे कि आप देखते हैं तो जो कि मध्य प्रदेश से बॉर्डर टच करते हैं, तो आप देखेंगे एक बार बस पढ़ लो, आगरा, इटावा, चलो यहाँ पे बारह लिखा हुआ है। अब यहाँ पे बारह नहीं करना है अपन को, अपन ने क्या पढ़ना है यहाँ पे तेरह चौदह, चौदह कर दो मऊगंज को मिला के चौदह जिले। क्लियर है? तो यहाँ पर आपको बारह प्लस मऊगंज लिखा हुआ है ना, ये जो है ना मऊगंज एमपी का है, ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पे झांसी हो गया, हमीरपुर हो गया, महोबा हो गया, ललितपुर हो गया, बांडा हो गया, चित्रकूट हो गया, प्रयागराज हो गया, मिर्जापुर हो गया। और मिर्जापुर के बाबूजी याद आ रहे हैं ना तुम्हें, बाबूजी कितने कलाकार थे, कालीन भैया भी याद आ रहा होगा। <laughs> ठीक है, तो ये वही वाला मिर्जापुर है। फिर आप देखेंगे सोनभद्र करके जिला हो गया। तो इस तरह से ये तकरीबन बारह जिले हैं उत्तर प्रदेश के जो कि बॉर्डर टच करते हैं किससे? Madhya Pradesh. I hope this is clear to you और नॉट. इस पर कोई भी डाउट हो तो आप लोग जरूर पूछिए, बताइए मेरे को, बताइए, हम्म बताइए। काफी लंबी क्लास हो गई, I think तुम लोग भी थक गए होगे, राइट? काफी सारे फैक्ट्स थे, कोशिश मैंने यही करी है कि आप तक जितने फैक्ट्स हो वो पहुंचाए जाए। अब देखिए यहां पर एक और, एक और चीज हम लोग याद कर लेते हैं, जैसे कि देखिए मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा करने वाले उत्तर प्रदेश के जिले तो हो ही गए, अब छत्तीसगढ़ के साथ मध्य प्रदेश के कौन-कौन से जिले टच करते हैं? छत्तीसगढ़ के साथ, छत्तीसगढ़ के साथ अगर हम छत्तीसगढ़ की बात करें ना तो यहां पर आप देखेंगे सीधी, सिंगरौली, शहडोल, अनूपपुर, डिंडोरी, मंडला और बालाघाट। ठीक है, यहां पर आप देखेंगे M triple S Asian Development Bank, ऐसे करके याद रख लो। Chhattisgarh is touching border with miss Asian Development Bank, miss Asian Development Bank, miss, तो एम ट्रिपल एस, एम तो एस एस एस, तो miss M S S S S, ठीक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक। ये तो याद रहेगा नहीं रहेगा? देखो एम से क्या हो गया आपका, देखो एम से हो गया आपका, यहां पर अगर आप देखें तो हो गया मंडला, राइट, मंडला। यहां पर आप देखेंगे छत्तीसगढ़ से, तो यहां पर आप देख रहे हैं ये हो गया सिंगरौली, राइट, सीधी, राइट, फिर शहडोल, फिर आप देखेंगे अनूपपुर। इस तरह से अगर आप देखेंगे ना तो मंडला हो गया। तो इस तरह से कुछ कुछ टच करते हैं, तो ये आपको याद रखना है। और अच्छा क्लियर वाला मैप है ना वो ये है, देखिए आप, अनूपपुर हो गया, मंडला हो गया, डिंडोरी हो गया, ये सब टच करते हैं। अब ये मैप में थोड़ी गड़बड़ है, थोड़ा सा ध्यान रखना आप लोग। तो यहाँ पर याद करने का बहुत आसान तरीका क्या है गाइस, यहाँ पर आप देख रहे हैं तो एम से मंडला, फिर एस, तो एस से सीधी, सिंगरौली, शहडोल, फिर एशियन डेवलपमेंट बैंक, ए से एशियन अनूपपुर, Dindori and Balaghat. Asian Development Bank Anuppur, Dindori और बालाघाट। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये सारे के सारे जो है ये टच करते हैं बॉर्डर किससे गाइस? छत्तीसगढ़ से। ये आपको बस याद रखना है, ये आपको बस याद रखना है। तो मिस एशियन डेवलपमेंट बैंक ये आपको याद रखना है, क्लियर है। अब छत्तीसगढ़ के कौन कौन से जिले हैं जो कि मध्य प्रदेश से टच करते हैं? तो छत्तीसगढ़ के भी काफी सारे जिले हैं जो कि मध्य प्रदेश से टच करते हैं। तो जैसे कि आप एक बार पढ़ लो, बलरामपुर, सूरजपुर, कोरिया, बिलासपुर, मुंगेली, कबीरगंज, राजनांदगांव, इस तरह से काफी सारे जो जिले हैं छत्तीसगढ़ के वो भी बॉर्डर टच करते हैं। क्लियर है। तो आज की क्लास में हम लोगों ने गाइस क्या क्या पढ़ा बताइए आप लोग। आज की क्लास में सबसे पहले मैंने आपको 10 डिवीजन के बारे में पढ़ाया, 10 डिवीजन के बारे में पढ़ाया मैंने, 10 के 10 डिवीजन और 10 के 10 डिवीजन में कौन कौन से जिले हैं वो मैंने बताया। मैंने क्यों बताया? क्योंकि देखो geography जब हम पढ़ रहे होते हैं ना, सबसे पहले हमें एमपी की फिजिकल मैप तो पढ़ना होता ही है, लेकिन पॉलिटिकल मैप भी पता होना चाहिए कि हाँ भाई 55 जिले हैं, कौन सा जिला कहाँ पर है, किस जिले की कहाँ पर लोकेशन है। जो आपके सामने एक जो दीवार पे एक मैप चार्ट टंगा हुआ है ना, ये चार्ट टंगा हुआ है, तो उस चार्ट पे तुम देखोगे भाई कहाँ पर कौन सा एरिया है, चंबल वाला एरिया है वो कहाँ पर है, राइट, बुंदेलखंड वाला एरिया कहाँ पर है, मैप मैपिंग करो, वहां पे जाओ कि देखो बिल्कुल क्लियर कट कि हाँ रीवा में कौन कौन सा एरिया आता है, मऊगंज कहाँ पर बना हुआ है, राइट, पांडुर्णा कहाँ पर है, राइट। इस तरह से अगर आप लोग प्रैक्टिस करना चालू करेंगे आपका एग्जाम पक्का, थोड़ा सा मुझे ऐसा लग रहा है निकलने की संभावनाएं रहेंगी। और अमन नामदेव की थोड़ा सा क्लास पे थोड़ा ध्यान दो, क्योंकि देखो मैं एफर्ट लेकर आता हूं आप लोगों के लिए ताकि आपके लिए चीजें आसान हो जाए। geography से आप काफी ज्यादा, मतलब ऐसा होता है ना कई बच्चे डरते हैं, क्योंकि बच्चे डर रहे थे इसलिए हम लोग लेकर आए हैं सीरीज। हम लोग दिल्ली से डायरेक्ट, मैं जो है ना बिल्कुल दिल्ली में बैठा हुआ हूँ और यहाँ से हम क्लास ले रहे हैं नोएडा से। क्लियर है? अरे क्या हो गया भाई, अरे बेटा तुम जाओ <laughs> ठीक है। तो आखिरी में मैं यही कहना चाहूंगा गाइस कि if you are working without plan it means you are planning to fail. आप लोग प्लान करिए, क्या करना है आप लोगों को, एक माइक्रो लेवल का टाइम टेबल बनाइए। माइक्रो लेवल मतलब समझ रहे हैं कि पर डे क्या क्या पढ़ना है। जैसे हमारी सीरीज जो भी आ रही है, जैसे mp geography आएगी, आ रही है, आके रहेगी, और सारा का सारा geography crisp and clear way में तकरीबन 4 से 5 लेक्चर में मैं खत्म कर दूंगा। जितने क्वेश्चन आते हैं वो सारे के सारे इस सीरीज में कवर हो भी जाएंगे। बिल्कुल एक आध क्वेश्चन बिल्कुल उनने कसम खा के बिल्कुल पूछ लिया है कि भैया ये चट्टान है और इस चट्टान का मुंह जो है वो टेढ़ा है, तो इसका नाम क्या है। <laughs> तो इस तरीके के क्वेश्चंस आ जाते हैं। मतलब समझ रहे हो, मैं फन वे में बता रहा हूँ कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि वो हर व्यक्ति को नहीं आ-, आती, हर व्यक्ति को नहीं मालूम होती, नहीं तो कट ऑफ भी 100 में से हंड्रेड भी हंड्रेड ही चला जाता। इसलिए मैं आप लोगों से दरख्वास्त करूंगा बच्चों कि please guys, friends, my dear brothers, आप लोग ये पीडीएफ जो है कहाँ से ले सकते हैं, तो Aman Namdev sir Telegram channel से।
और उस पर पी एस सी का लोगो बना हुआ है, पी एस सी का इस तरह से लोगो बना हुआ है। तो यहाँ से आप लोग चाहें तो इसको ले सकते हैं। सीरीज बहुत जबरदस्त होने वाली है। सबसे आखिरी में हम लोग तकरीबन, अ, geography के ये मान के चलिए 500 से ज़्यादा क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे mp geography के, mp geography की बात कर रहे हैं, ठीक है। वो क्वेश्चंस आप सभी बच्चों से डिस्कस करा जाएगा, तो इसलिए ध्यान रखिए अपना। I hope you enjoyed this lecture. Thanks a lot for listening as usual very patiently and peacefully. आने वाली क्लास में geography के और भी कई सारे टॉपिक्स पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं और आपको टॉपिक बता भी दिया जाएगा। So don't worry, just chill, enjoy the lecture, enjoy this episode of MP geography. Thanks a lot guys, thanks a lot.